दो नंबर निकाल, दो नंबर, दो नंबर।
कितने सवाल है?
तीसरे क्या कर दिया।
तीस।
हाँ जी नमस्कार, कैसे हो सभी लोग। तो आज सीईटी का जो पहली पारी का पेपर है उस पर अपने जो राजस्थान कला संस्कृति और राजस्थान इतिहास से रिलेटेड जो प्रश्न पूछे गए, सारे प्रश्न बहुत अच्छे थे और जो जो प्रश्न आप लोगों के इतिहास और कल्चर के पूछे गए थे उन पर अपने चर्चा करने वाले हैं। तो आप लोग एक बार जुड़ जाइए सारे लोग और फटाफट एक बार शेयर कर दीजिए। और जिनका पेपर अब होने वाला है या कल जिनका पेपर होने वाला है तो एक बार वो भी देख लीजिए कि किस टाइप के प्रश्न जो है वो पूछे गए हैं आज के पेपर में। चलिए, तो इतिहास और कल्चर के जो प्रश्न पूछे गए हैं उन पर अपने चर्चा करने वाले हैं। बहुत आसान से प्रश्न पूछे गए थे कल्चर के। तो चार हाथों वाले लोक देवता किसे कहा जाता है? तो चार हाथों वाले लोक देवता आपने पढ़ते हैं कि कल्लाजी राठौड़। चार हाथों वाले लोक देवता जो है वो कल्लाजी राठौड़ है। एक प्रश्न तो ये पूछा गया था इसका, चार हाथों वाले लोक देवता कल्लाजी राठौड़। चार ऑप्शन है इसमें, मलीनाथ जी, झुंझार जी, झुंझार जी और फत्ता जी। तो इसका सही जवाब होगा कल्लाजी राठौड़, रूप चतुर्भुज इनको कहा जाता है। चलिए फिर अगला प्रश्न है आपके सात नंबर प्रश्न इस पेपर में। तो सात नंबर प्रश्न जो है ये साहित्य का प्रश्न पूछा गया, बहुत आसान सा प्रश्न है ये भी। तो जिन्होंने भी कंटिन्यू क्लासेस लिए उनके तो मेरे हिसाब से कोई भी प्रश्न गलत होना नहीं चाहिए। वंश भास्कर सूर्यमल मिश्रण की मुख्य रचना है। पृथ्वीराज विजय हम जानते हैं कि जयानक के द्वारा लिखी गई है। कुवलयमाला उद्योतन सूरी मैं क्लास में कम से कम सौ बार ये कह चुका हूं। हमीर महाकाव्य नयन चंद्र सूरी। तो इसमें से गलत आपके बी ऑप्शन हो जाएगा। गलत जो है वो बी ऑप्शन। पृथ्वीराज विजय जो है, पृथ्वीराज विजय के लेखक चंदबरदाई नहीं है। पृथ्वीराज रासो लिखा है चंदबरदाई ने। पृथ्वीराज विजय के लेखक है जयानक भट्ट, जयानक भट्ट। तो बी ऑप्शन जो है वो गलत हो जाएगा आपके। चलिए अगला प्रश्न आप लोगों के सात नंबर के बाद में अगला प्रश्न है आपके आठ नंबर। ये मॉडर्न हिस्ट्री का प्रश्न पूछा गया था। 1818 ईस्वी में कंपनी की ओर से, कंपनी मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से राजपूत राज्यों से संधि करने वाला ऑफिसर कौन था? तो चार्ल्स मेटकॉफ की ये सारी जो है वो संधियों की नीति थी। तो चार्ल्स मेटकॉफ ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही होगा। चार option Charles Metcalfe, James Fergusson, Charles Hector और मोक मेसन। तो आप जानते ही हो कि चार्ल्स मेटकॉफ जो है वो दिख नहीं रहा साहब थोड़ा सा। चलिए मैं थोड़ा सा कम दिख रहा है तो मैं प्रश्न पढ़ के बता दूंगा आपको और ऑप्शन भी बता दूंगा। प्रश्न है कि 1818 में कंपनी की ओर से राजपूत राज्यों से संधि करने वाला अधिकारी कौन था? तो हम जानते हैं कि इसका सही जवाब जो है वो चार्ल्स मेटकॉफ है, चार्ल्स मेटकॉफ। अगला प्रश्न आपके चौदह नंबर प्रश्न है, प्रश्न संख्या चौदह। पहले अपने हिस्ट्री और कल्चर के जो प्रश्न पूछे गए उन पर अपने चर्चा कर रहे हैं।
चौदह नंबर प्रश्न आपके फिर मॉडर्न हिस्ट्री का पूछा गया और प्रजामंडल और आपके आंदोलन से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है। निम्न में से कौन सा एक राजनीतिक कार्यकर्ता सुमेलित नहीं है? चार राजनीतिक कार्यकर्ताओं के नाम दिए गए, चार संबंधित स्टेट दिए हुए, रियासतें दी हुई है। कृष्णदत्त पालीवाल आपने जानते हैं कि धौलपुर से रिलेटेड, हरिमोहन माथुर करौली से रिलेटेड, गोपीलाल यादव जो है इनका संबंध अलवर प्रजामंडल से है, अलवर प्रजामंडल से संबंधित है, तो सुमेलित नहीं है ये पूछा गया। मथुरादास माथुर अपने जानते हैं कि मारवाड़ से रिलेटेड थे, तो बाकी तीन सही है। सी ऑप्शन जो है वो गलत है, गलत वाला ही पूछा गया कि सुमेलित कौन सा नहीं है, सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल गलत है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर, प्रश्न संख्या सत्रह नंबर, प्रश्न संख्या सत्रह बहुत आसान सा प्रश्न है, इंडियन हिस्ट्री का प्रश्न है कि भारत के किस गवर्नर के कार्यकाल के दौरान हिंदू विधवा पुनर्विवाह एक्ट पारित हुआ था? अठारह सौ छप्पन में अपने जानते हैं कि विधवा पुनर्विवाह एक्ट जो है वो कानून पारित हुआ था ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से, बंगाल के क्रांतिकारी थे और तत्कालीन जो गवर्नर जनरल था वो लॉर्ड कैनिंग था। तत्कालीन जो गवर्नर जनरल था वो कौन था? लॉर्ड कैनिंग। प्रश्न ये पूछा गया कि उस समय अंग्रेज अधिकारी या गवर्नर जनरल कौन था, तो लॉर्ड कैनिंग जो है वो सही जवाब होगा भाई। ठीक है, चलिए दोनों लोग दिख रहे हो, कोई बात नहीं, मैं प्रश्न पढ़ रहा हूं, आप सुन लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके उन्नीस नंबर, उन्नीस नंबर प्रश्न, और ये उन्नीस नंबर प्रश्न जो है वो आपके लोक नृत्यों से, कल्चर से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है। राजस्थान की आर्ट एंड कल्चर का प्रश्न पूछा गया है। फलकूबाई, प्रश्न है कि फलकूबाई का संबंध किस लोक नृत्य से, तो आपको मैंने खूब लिखवा रखा है ये चरी नृत्य, चरी नृत्य। आवाज भी नहीं आ रही है, आवाज तो आ रही होगी। प्रश्न है फलकूबाई का संबंध किससे है, तो फलकूबाई अपने जानते हैं कि चरी नृत्य जो गुर्जर जाति की महिलाओं के द्वारा किशनगढ़ क्षेत्र में किया जाता है, तो चरी नृत्य इसका सही जवाब होगा। उन्नीसवें प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो चरी नृत्य होगा। चरी नृत्य बिल्कुल एकदम सटीक अपने आंसर जो है वो लगाने बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईस नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईस नंबर, प्रश्न संख्या बाईस। ये फिर आपके कल्चर से रिलेटेड पूछा गया, बहुत अच्छे प्रश्न पूछे गए, बहुत अच्छे प्रश्न पूछे गए, सारे ही अच्छे क्वेश्चन है। लोद्रवा, जब भी मैं आपको मूमल महेंद्र की प्रेम कथा क्लास में बताता हूँ ऑफलाइन ऑनलाइन, तब मैं आपको जोर जोर से अल्डा अल्डा के बताता हूँ कि लोद्रवा जैन तीर्थों के लिए प्रसिद्ध है, जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। लोद्रवा जैसलमेर जो है वो जैन मंदिरों के लिए। प्रश्न ये कि लोद्रवा क्यों प्रसिद्ध है, ये लोद्रवा वही है जहां की राजकुमारी मूमल हुआ करती थी, तो जैनियों के लिए प्रसिद्ध है, आपको ध्यान रखना है। जैन मंदिर यहाँ पर प्राचीन कालीन है, ए ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके चौबीस नंबर, प्रश्न संख्या चौबीस, प्रश्न संख्या चौबीस। विजय सिंह पथिक ने, बहुत अच्छा प्रश्न और कम से कम सौ बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो किसी के गलत होने की संभावना ही नहीं है। विजय सिंह पथिक ने किस समाचार पत्र के माध्यम से बिजोलिया किसान आंदोलन का प्रचार पूरे भारत में किया था? तो उस समय पूरे भारत में सबसे प्रसिद्ध एक समाचार पत्र हम जानते हैं कि कानपुर से जारी होता था, गणेश शंकर विद्यार्थी के द्वारा यह समाचार पत्र जारी किया जाता था और उस समाचार पत्र का नाम था प्रताप।
प्रताप जो उस समय पूरे भारत में एक तरह से जो राष्ट्रीय मूवमेंट हुआ करते थे, किसान आंदोलन वगैरह या आंदोलन जो हुआ करते थे फ्रीडम मूवमेंट, उनको एक तरह से पब्लिश करने का काम किया करता था। तो प्रताप इसका सही जवाब होगा। चलिए प्रश्न संख्या 28, अगला प्रश्न है कल्चर का प्रश्न है आप लोगों के। वाद्य यंत्रों का बहुत बहुत इजी प्रश्न पूछा गया है, बहुत आसान सा प्रश्न पूछा गया। वाद्य यंत्रों की कैटेगरी दी हुई है और प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र बाकी तीन से अलग है, मतलब तीन एक कैटेगरी के एक अलग है। चार नाम है खड़ताल, मसक, अलगोजा और सेनाई। नाम से पता चल रहा है कि सेनाई, अलगोजा, मसक ये सुशीर वाद्य यंत्र, फूंक मार करके इनको बजाते हैं। खड़ताल हाथ में एक तरह से बजाया जाता है, घन टाइप का वाद्य यंत्र है। तो बाकी तीन तो आपके सुशीर कैटेगरी का है, ये आपके अलग कैटेगरी का है, तो खड़ताल अपने अलग वाद्य यंत्र हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न संख्या 30, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 30। अधोलिखित कथनों को सावधानी पूर्वक पढ़ना है अभी, ठीक है, और दो कथन दिए हुए आपको बताना है कि इसमें क्या है। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में मेवाड़ में देश हितैषिणी सभा की स्थापना की गई। हम जानते हैं कि 1877 में देश हितैषिणी सभा की स्थापना हुई, तो मतलब 19वीं शताब्दी हो गई। सभा का मुख्य उद्देश्य समाज सुधार करना था, तो दोनों बातें बिल्कुल करेक्ट है, दोनों बातें क्या है, सत्य है। ठीक है, दोनों कथन सत्य, मतलब सी ऑप्शन अपना क्या होगा, राइट होगा, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। चलिए इसके बाद क्वेश्चन संख्या 36, प्रश्न संख्या 36, प्रश्न संख्या 36 अपने ये दो बार पूछा गया क्वेश्चन है और कल्चर का प्रश्न पूछा गया है। ये शिक्षा संत के रूप में प्रसिद्ध स्वामी केशवानंद की जन्मस्थली कौन सी है? तो शेखावाटी के प्रसिद्ध एक संत हुए थे जिन्होंने शिक्षा को विशेष मुद्दा बनाया था और मंगलूणा गांव जो है, मंगलूणा गांव शेखावाटी क्षेत्र में इनकी जन्म स्थली रही है। ये दो बार अभी पिछले दो तीन पेपरों में ये प्रश्न पूछा गया है, तो आपको ध्यान रखना है। मंगलूणा इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न संख्या 38 नंबर, 38 नंबर, ये फिर आपके कल्चर का प्रश्न पूछा गया। मलिक शाह की मस्जिद कहाँ है? संत मलिक शाह की दरगाह, संत मलिक शाह की दरगाह या मस्जिद आपने जानता है कि मलिक शाह की दरगाह जो है वो आपके जालोर में। संत मलिक शाह की दरगाह कहाँ पे है? जालोर में। झालावाड़ में आपने जानते हैं कि मीठे शाह की दरगाह है, ठीक है। बाकी में तो ये दोनों नाम ही वैसे कट हो जाते हैं। बात ये आती है कि ए और सी में से कौन सी है, तो झालावाड़ में मीठे शाह की दरगाह है और यहाँ पूछी गई है मलिक शाह की दरगाह या मस्जिद, तो आपको ध्यान रखना है जालोर। ऑप्शन सी जो है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके 40 नंबर, प्रश्न संख्या 40, कल्चर का प्रश्न है और कल लास्ट की क्लास में ही मैंने ये टॉपिक पढ़ाया था बैच नंबर 10 को, बैच नंबर बी वन को, और उसी में से ये क्वेश्चन आया है। चार आभूषण दिए हुए हैं और उनके अंग दिए हुए हैं, एक गलत है वो आपको छांटना है। तिमणिया, तिमणिया गले में पहनते हैं, अपने जानते हैं तिमणिया तांतनिया। सुरलिया ये कान में पहनते हैं।
तगड़ी, तगड़ी कमर, कमर का आभूषण है। रमझोड़ पैर का आभूषण है। रमझोड़ कहाँ का है? कलाई का नहीं है, पैर का आभूषण है। तो बी जो है वो गलत हो जाएगा इसमें, बी जो है वो क्या होगा? गलत होगा। गलत पूछा गया तो गलत बी होगा भाई, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है बयालीस नंबर, चित्रकला का प्रश्न है। ये फिर कल्चर का प्रश्न है। सारे क्वेश्चन, ऐसा कोई पेपर क्वेश्चन नहीं है जो आपके नहीं पढ़ाया हुआ है, सारे प्रश्न बहुत अच्छे प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। श्रीधर अंधारे, जब भी मैंने चित्रकला आपको पढ़ाया तो ये क्वेश्चन नोट लगा करके स्पेशली लिखवाया है कि श्रीधर अंधारे ने राजस्थान की किस चित्र शैली को प्रकाश में लाने का काम किया, तो मेवाड़ चित्र शैली का एक पार्ट है देवगढ़ राजसमंद, ठिकाना जो था मेवाड़ का, देवगढ़ चित्र शैली को हाईलाइट करने का काम श्रीधर अंधारे का है। ये आपको मैंने नोट लगा करके लिखवा रखा है, तो किसी के गलत होने की कोई गुंजाइश नहीं है। प्रश्न संख्या तैंतालीस, ये फिर आपके कल्चर का क्वेश्चन है। सांप्रदायिक सौहार्द के प्रतीक काजी हमीदुद्दीन नागौरी, ये काजी हमीदुद्दीन नागौरी मैंने आपको लिखवा रखा है कई बार। हमीदुद्दीन नागौरी जो है वो चिश्ती सिलसिले के सूफी संत है, सूफी संत मतलब मुस्लिम संत है। डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल क्या होगा? करेक्ट। ये पूछा गया कि काजी हमीदुद्दीन जो है वो कौन से संप्रदाय या सिलसिले से रिलेटेड है, तो चार ऑप्शन दिए हुए हैं, सुहरावर्दी, मगरिबी, कादिरी और चिश्ती। तो चिश्ती इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा भाई, चिश्ती सही जवाब है। फिर अगला क्वेश्चन है जनजातियों से रिलेटेड पैंतालीस नंबर क्वेश्चन। वैसे वेशभूषा का क्वेश्चन है, ये भी मैंने कल आपको पढ़ाया है बैच नंबर बी वन वालों को। तो भील जनजाति के पुरुष कमर पर जो वस्त्र लपेटा करते हैं उसको क्या कहते हैं? मैंने आपको लिखवा रखा कि कमर पर एक लंगोटी बांधते हैं उसको खोइतू कहते हैं। कमर पर लंगोटी बांधी जाने वाली वेशभूषा को क्या कहते हैं? खोइतू। तो खोइतू इसका बिल्कुल सही जवाब होगा भाई, ठीक है। चलिए 46, ये मैंने आपको कम से कम जो भी क्लास में बैठा उसको पांच बार लिखवाया कि भारतीय लोक कला मंडल किस कब स्थापित की गई, किसने स्थापित की, कहाँ है। और मैंने हमेशा कहा कि ये क्वेश्चन हब अभी वनरक्षक में भी पूछा गया था, उससे पहले कंप्यूटर टीचर में भी पूछा गया था। तो भारतीय लोक कला मंडल की स्थापना उन्नीस सौ बावन में देवीलाल सामर ने की थी। जब भी मैंने आपको कठपुतली नृत्य पढ़ाया है, जब भी मैंने आपको साहित्यिक संस्थान पढ़ाया है, तो ये क्वेश्चन आपको दो बार तीन बार लिखवाया है, ठीक है। तो भारतीय लोक कला मंडल की स्थापना उदयपुर में उन्नीस सौ बावन में देवीलाल सामर ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन सैंतालीस नंबर, यह आपके हिस्ट्री का क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित और आसान क्वेश्चन है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों की और जोधपुर राज्य की संयुक्त सेना को हराने वाले ठाकुर कुशाल सिंह चांपावत थे, आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह चांपावत, जिन्होंने अंग्रेजों को और जोधपुर के पॉलिटिकल एजेंट मेक मोशन को पराजित किया और मेक मोशन का सिर काट करके किले के ऊपर लटकाया गया था। तो ठाकुर कुशाल सिंह चांपावत इसका सही जवाब होगा, प्रश्न संख्या सैंतालीस। फिर अगला क्वेश्चन अपने है फोर्टी नाइन, उनचास नंबर, प्रश्न संख्या उनचास, उनचास और पचास ये दोनों ही अपने प्रश्न है। हटुंडी में गांधी आश्रम की स्थापना, हटुंडी अजमेर में है और आपको ध्यान रखना है यहां पर हरिभाऊ उपाध्याय के द्वारा गांधी आश्रम की स्थापना की गई थी। इसका सही जवाब ए होगा। केसरी सिंह बारहठ ने चेतावनी रा चुंगटा किसको संबोधित करके लिखा? तो ये मैंने कई बार आपको लिखवा रखा है। चेतावनी रा चुंगटा में मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह को दिल्ली दरबार में जाने से रोका गया था, तेरह सोरठे लिखे गए थे, ठीक है। ओ फतेह सिंह जद फर्ज भूल दिल्ली जावण तैयार हुयो, हिंदवा सूरज ने मेल उठे तारो लावण तैयार हुयो। महाराणा फतेह सिंह को दिल्ली दरबार में जाने से रोकने के लिए चेतावनी रा चुंगटिया लिखा गया था। तो किसी के गलत नहीं होना चाहिए ये प्रश्न भी। चलिए अगला क्वेश्चन है बावन नंबर, प्रश्न संख्या बावन। देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, ये क्रांति का प्रश्न पूछा गया, क्रांति के क्वेश्चन थोड़े ज्यादा पूछे गए, ध्यान रखना। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? तो जयपुर का पॉलिटिकल एजेंट पूछा गया तो ईडन। जयपुर का पॉलिटिकल एजेंट उस समय कौन था? ईडन था। चार ऑप्शन है, मेक मोशन अपने जानते हैं कि मारवाड़ का था, मेजर बर्टन जो है अपने पढ़ते हैं कि कोटा का था, मॉरिसन और विलियम ईडन। तो ईडन आपको ध्यान रखना कहां का था? जयपुर का था। ईडन कहां का था? जयपुर का। तो जयपुर का पूछा गया तो जयपुर वाला ए ऑप्शन इसमें सही जवाब होगा भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके चौवन नंबर। ये मेरा पहला टॉपिक रहता है और पहले टॉपिक में मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट करके लिखवाता हूं कि बढ़ार क्या है, तो विवाह के पश्चात दिया जाने वाला भोजन। इसमें एक सीधा ही लिया हुआ विवाह का आयोज्य भोज, तो ए ऑप्शन इसका सही जवाब होगा। पहला टॉपिक का पहला क्वेश्चन पूछा गया है। हर बैच के पहला ही टॉपिक में यही पढ़ाता हूं, राजस्थान के रीति रिवाज, और वहां से ये क्वेश्चन आप देखोगे कॉपी खोल के तो मोस्ट लिखा हुआ आपको मिलेगा, बढ़ार भोजन, ठीक है, विवाह पे दिया जाने वाला भोजन है। चलिए अगला क्वेश्चन है 65 नंबर, प्रश्न संख्या पैंसठ, सिक्सटी फाइव। महनसर, झुंझुनू जिले में महनसर क्यों प्रसिद्ध है? महनसर वैसे तो दारू के लिए फेमस है, मैंने आपको बताया जब भी कर्नल टोड पढ़ाया तो मैंने आपको कहा है कि महनसर की दारू को फेमस करने वाला बंदा कर्नल टोड था, है ना। ये अपनी अंतरराष्ट्रीय शराब है महारानी महनसर, महाराजा महनसर, तो और क्यों फेमस है? दारू तो है नहीं ऑप्शन में, तो क्या है देखो, मुगलकालीन चित्रों की अधिकता के लिए, खिड़कियों की हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, यहाँ की शेखावाटी की हवेलियां जो है उनके लिए प्रसिद्ध है, तो आपके आपको ध्यान रखना है महनसर जो है वो खिड़कियों की हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके 68 नंबर, ये कल्चर का फिर क्वेश्चन है आपके अड़सठ नंबर, और संत संप्रदाय से रिलेटेड है आपके। जोधपुर का महामंदिर आपको ध्यान रखना है, नाथ संप्रदाय का है, खूब लिखवाया हुआ आपको। मान सिंह राठौड़ ने नाथ संप्रदाय के दो मंदिर बनवाए और दोनों आपको लिखवा रखे हैं, महामंदिर और उदय मंदिर, दोनों ही जोधपुर में है। तो नाथ संप्रदाय, और नाथ संप्रदाय में भी आपको लिखवा रखा है माननाथी संप्रदाय, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपके 74, अकबर द्वारा निर्मित शुक्र तालाब किस किले में स्थित है? अकबर के द्वारा जो शुक्र तालाब जो है, ठीक है, अकबर के द्वारा, हाँ बिल्कुल, जो चीजें पढ़ाई हुई है, जो क्लास में ईमानदारी से बैठा है ना, उसकी कोई क्वेश्चन गलत होने की संभावना ही नहीं है अपने कल्चर और हिस्ट्री में। तो शुक्र तालाब नागौर में है। अभी शुक्र तालाब कहाँ पे है? तो शुक्र तालाब आपके नागौर में। अकबर ने शुक्र तालाब का निर्माण करवाया था 1570 में। आपने पढ़ते हैं कि नागौर दरबार के समय जो है वो शुक्र तालाब का निर्माण करवाया गया था। चलिए 74, इसके बाद 75 नंबर, ये मैंने जब भी आपको मेले त्योहार पढ़ाया है तो झालावाड़ के दोनों मेले मैंने इंपॉर्टेंट लिखवाए हैं, दोनों मेले, ठीक है। और मैंने ये लिखवाया है कि यही मेले झालावाड़ वाले हमेशा पूछे जाते हैं। चंद्रभागा पशु मेला चंद्रभागा नदी के किनारे लगता है और झालरा पाटन में लगता है। कहां पे लगता है? झालरा पाटन में। जब भी पढ़ाता हूं तो ये और बताता हूं कि वसुंधरा राजे सिंधिया का विधानसभा क्षेत्र है, ठीक है। तो आपके कोई क्वेश्चन हिस्ट्री कल्चर का तो गलत, हिस्ट्री का कल्चर का तो गलत होने की कोई संभावना ही नहीं है, ठीक है। चलिए, निम्न में से कौन सा एक चौरी कर लगाया गया था, कौन से ठिकाने में? तो चौरी कर आपको ध्यान रखना है बिजोलिया में लगाया गया था। कहां लगाया गया था? बिजोलिया किसान आंदोलन। बिजोलिया किसान आंदोलन के विरोध का मेन कारण ही चौरी कर था। लड़कियों के विवाह पर एक तरह से सामंतों को जो दिया जाने वाला टैक्स था वो चौरी कर था भाई, आपको ध्यान रखना है। फिर 77 नंबर, ये आपके वैसे साहित्य का क्वेश्चन है और करंट जीके का क्वेश्चन है कि के के बिरला फाउंडेशन द्वारा बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार डॉक्टर माधव हाड़ा को प्रदान किया गया। ये आधुनिक रचना पूछी गई है उनकी किस कृति के लिए? तो पचरंग चोला पहर सखीरी, ये कोई एक मारवाड़ी भाषा की बुक है इनकी और उसके लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है भाई, पचरंग चोला पहर सखीरी। ए ऑप्शन बिल्कुल क्या होगा, सही जवाब होगा भाई, ठीक है। फिर 79 नंबर, मुक्ति नामक कविता संग्रह के रचयिता, मुक्ति, मुक्ति आपको ध्यान रखना है मिठेश निर्मोही, ठीक है। चलिए 79 नंबर, मुक्ति नाम की पत्रिका, ये आपको ध्यान रखना है मिठेश निर्मोही, जिनको अवार्ड भी दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है 84, आपके चित्रकला का क्वेश्चन है और मेवाड़ चित्र शैली में मैंने आपको तीन चित्रकार मोस्ट करके लिखवाए होंगे, साहिबदीन, कृपाराम और मनोहर। आप कॉपी खोल करके देखोगे तो उसमें आपको ये नाम सबसे पहले लिखवाया है और वही क्वेश्चन पूछा गया है कि साहिबदीन नामक चित्रकार को मेवाड़ के किस शासक का संरक्षण मिला था, यह प्रश्न पूछा गया है। तो साहिबदीन आपको ध्यान रखना है महाराणा जगत सिंह के काल में। किसके काल में? महाराणा जगत सिंह के काल में साहिबदीन नाम का चित्रकार जो है वो मेवाड़ शैली से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है आपके 90 नंबर, दिख नहीं रहा है थोड़ा सा, क्या कि ये मैं प्रश्न बोल रहा हूं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़ स्थित विजय स्तंभ पर पहला स्मारक डाक टिकट कब जारी किया गया? तो राजस्थान में सबसे पहले डाक टिकट अपने जानते हैं कि डाक टिकट जो है वो उन्नीस सौ उनचास में अमर सिंह के काल में, साहिबदीन नहीं है भाई, ध्यान रखना, मनीषा मनीषा चारण जी, अमर सिंह के काल में नासिरदीन है, साहिबदीन पूछा गया है। क्वेश्चन को आप ढंग से पढ़ना है ना। उन्नीस सौ उनचास में विजय स्तंभ पर पहला डाक टिकट जारी किया गया था। तो राजस्थान में सबसे पहले डाक टिकट उन्नीस सौ उनचास में विजय स्तंभ पर जारी किया गया। 91 नंबर अगला क्वेश्चन, गोविंद देव जी का मंदिर जयपुर, मदन मोहन जी का पूरी मैं कथा बताता हूं आपको कि भगवान कृष्ण के तीन विग्रह है, उनके पोते वज्रनाभ ने ये तीनों मूर्तियां बनाई है और ये तीनों ही मूर्तियों में से दो मुख्य मंदिर है आपको ध्यान रखना है और दोनों गौड़ीय संप्रदाय के, एक तो करौली में मदन मोहन जी का मंदिर और एक अपने जयपुर में गोविंद देव जी का मंदिर, दोनों आपको ध्यान रखना है गौड़ीय संप्रदाय के। कौन से संप्रदाय के? संत संप्रदाय में आपको लिखवा रखा है, कॉपी खोल करके देख लीजिए आप। फिर अगला क्वेश्चन है 92 नंबर, 92 नंबर देखिए 92 नंबर में अजरक प्रिंट आपको वस्त्र हस्तकला में लिखवा रखा है, अजरक प्रिंट बालोत बाड़मेर का प्रसिद्ध है। अजरक प्रिंट कहां का प्रसिद्ध है? बाड़मेर का।
अजरक प्रिंट आपको ध्यान रखना कहाँ का प्रसिद्ध है? बाड़मेर का। मोठड़ा की पगड़ी जोधपुर की प्रसिद्ध है। मसूरिया साड़ी कैथून की पावरलूम कपड़ों पर छपाई बालोतरा की प्रसिद्ध है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके 96 नंबर, लोक देवियों का क्वेश्चन है, कल्चर का क्वेश्चन है। कल्चर के क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए हैं भाई, ठीक है, ध्यान रखना। लोक देवियों के करणी माता हमारी चारणों की कुल देवी है, सकराय माता खंडेलवाल जाति की कुल देवी है, आई माता सिरवी जाति की कुल देवी है, नारायणी माता नाइयों की कुल देवी है, ठीक है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, किसी के गलत नहीं होगा ये भी। चलिए सत्तानवे, सत्तानवे साहित्य का क्वेश्चन है। बातारी फुलवारी विजयदान देथा जो एक चारण कवि है, उनकी एक रचना है बातारी फुलवारी, और बातारी फुलवारी में कुल चौदह खंड है। कितने खंड है? चौदह खंड। जिनको भी साहित्य पढ़ाया है सबके सही है ये क्वेश्चन, ठीक है। बातारी फुलवारी के चौदह खंड है, विजयदान जी देथा, बोरुंदा जोधपुर के कवि। चलिए तो ये अपने हिस्ट्री और कल्चर के प्रश्न थे। आगे अगले गुरुजी आएंगे साइंस वाले।
एक सौ छः, एक सौ छः, वन जीरो सिक्स, एक सौ छः, वन जीरो सिक्स,
एक सौ चार।
ऊपर चले गए। नेक्स्ट कैसे जाना होगा?
चला जाएगा नेक्स्ट ये।
कहाँ से जाएगा नेक्स्ट? चलेगा कैसे?
अरे बहुत बढ़िया चल रहा था यार।
एक क्वेश्चन पैंसठ नंबर क्वेश्चन बता दीजिए आना बीच में देखो, मैनसर जो है वो सोने की चित्रकारी के सिक्सटी फाइव नंबर सोने की चित्रकारी नहीं बता दीजिए एक चीज है, डी ऑप्शन है सिक्सटी फाइव नंबर।
पैंसठ आप बताइए दो ना।
एक मिनट भाई, सिक्सटी फाइव जो क्वेश्चन है मैनसर शेखावाटी का, ये सोने चांदी की चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है। सिक्सटी फाइव नंबर क्वेश्चन देखो, अभी आपने पढ़ा था सिक्सटी फाइव क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव जो है इसको आप पढ़ो। सिक्सटी फाइव जो है वो सोने चांदी की चित्रकारी के लिए, सोने की चित्रकारी सिक्सटी फाइव में डी नंबर जो है वो सही होगा भाई, ठीक है। चलिए
ठीक कहाँ से करूँ?
ये गया ना मार्कर।
शिशुपाल जी ने पता नहीं क्या बहुत बढ़िया
शिशुपाल जी, शिशुपाल जी,
मार कर ही काम नहीं कर रहा मार कर ही काम नहीं कर रहा वो मार कर ही किधर गया वो?
मार्कर तब चलेगा उसको लो ना उस पे। हाँ, इस पे तो दिख नहीं रहा, तो ये तो दिख नहीं रहा ना। मार्कर कहाँ चलेगा? आ जाइए, खड़े रहना। चलिए सभी को नमस्कार। आशा करता हूँ कि आप सभी का पेपर अच्छा रहा होगा। तो चलिए साइंस से संबंधित क्वेश्चंस 10 सवाल इसमें आए हुए हैं। 10 सवालों की जानकारी आपको देता हूँ कि इनका आंसर सही क्या होगा। 106 नंबर पर साइंस का पहला सवाल है, पढ़िए। कॉलम 1 और कॉलम 2 में कुछ पदार्थ दिए हुए हैं, इनका हमको क्या करना है, इनका हमको क्या करना है, मैचिंग करानी है। तो देखिए ब्लीचिंग पाउडर, आप सब जानते हो ब्लीचिंग पाउडर क्या करता है। ब्लीचिंग पाउडर CaOCl2 होता है, CaOCl2 bleaching powder, calcium hypochlorite, ये क्या करेगा, ब्रंजक का काम करता है, ब्लीचिंग, ब्लीचिंग। तो देखिए ये वाला ऑप्शन आप यहाँ पर आ जाएगा, तो इसका आंसर बन गया 3। फिर इधर का बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा कहाँ काम आता है, पेट की अम्लता दूर करने में, एंटासिड की भांति काम करेगा 4, तो ये चला गया आपके नंबर 4 में। वॉशिंग सोडा Na2CO3, ये वॉशिंग सोडा Na2CO3, ये क्या होता है अपना NaSCO3, तो वॉशिंग सोडा Na2CO3 क्या करेगा, कांच बनाने में काम आता है, तो ये गया ऑप्शन 1 में, यहाँ चला गया option 1। Sodium chloride NaCl, NaCl H2O, इनसे क्रिया कराओगे तो हाइड्रोजन और क्लोरीन के निष्कासन में उत्पादन में काम आती है, तो इसका आंसर बनेगा 2। अब चेक कीजिए 3 4 1 2, 3 4 1 2 किसके अंदर आएगा, देखिए गया तीन तीन चार एक दो, correct answer option D. Correct answer क्या होगा इसका, ऑप्शन डी। चलिए अगले क्वेश्चन में देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 107, यदि कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से पृथ्वी पर गिरती है तो उसकी कुल ऊर्जा पहले बढ़ती है, फिर घटती है, फिर बढ़ती है, स्थिर रहेगी या घटेगी, क्या होगा? तो देखिए जब भी हर पॉइंट पर क्या होता है, उसकी स्थितिज ऊर्जा जो होती है वो गतिज ऊर्जा में बदलती चल जाती है, और स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा दोनों का योग अगर निकालोगे तो वो शून्य जीरो हो जाता है, अर्थात स्थिर रहता है, कभी भी कुल ऊर्जा में इसमें चेंज नहीं होता। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा option C is the correct answer. चलिए चलते हैं अगले सवाल पे। अगला क्वेश्चन है 108,
नंबर बता दिया
108,
वन ज़ीरो
108, अगला सवाल 108 नंबर पर। देखिए इस क्वेश्चन का जवाब क्या होगा, थोड़ा सा मार्कर कैसे चलेगा, मार्कर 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 दिख रहा है, मार्कर। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, समांतर परिपथ बोल रहा है। समांतर में हम जानते हैं क्या होता है, one upon R one plus one upon R two होता है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, एक प्रतिरोध 18 ओम दे रखा है, दूसरे का टोटल दे रखा है 12 ओम। इन सोचो आप इनमें से क्या होगा, अगर मैं 36 ओम को लेकर चलूं तो क्या होगा, एक बटे अठारह प्लस एक बटा छत्तीस, एलसीएम कितना आएगा 36, यहाँ से टू प्लस वन कितना आएगा थ्री अपॉन थर्टी सिक्स, मतलब वन बाई ट्वेल्व, उल्टा घुमाओगे तो बारह। इसका मतलब क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, option C is the correct answer, 36। Next question 109, continue है मेरे तो। जैव विविधता से संबंधित सही कथन का पहचान करो। बायोडायवर्सिटी का बहुत अच्छा सवाल दे रखा है। जैव विविधता भूमध्य रेखा की ओर, इक्वेटर की ओर बढ़ती है कि नहीं बढ़ती? बिल्कुल बढ़ती है। क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा क्लाइमेट जो चेंज होता है वो इक्वेटर की तरफ होता है। तो जैव विविधता सबसे ज्यादा कहां मिलती है? भूमध्य रेखा की ओर बढ़ती हुई नजर आती है। बिल्कुल सही जवाब है। पृथ्वी पर जैव विविधता एक समान, पृथ्वी का पूरी का जलवायु अलग है तो जैव विविधता एक समान कैसे होगी? ऑप्शन गलत। जैव विविधता उच्चतर अक्षांशों की तरफ बढ़ती नहीं है, हमेशा घटती है, ये भी गलत दे रखा है। उच्च हिमालय क्षेत्र में विश्व की सर्वाधिक जैव विविधता होती है, सर्वाधिक नहीं कह सकते, जैव विविधता मिलती है लेकिन सर्वाधिक नहीं होती है, ये भी गलत। क्वेश्चन का सही जवाब option A is the correct answer. One zero one one zero OTEC का अर्थ क्या होता है? ओटीसी एक पावर प्लांट के लिए काम करती है, ये एक प्रक्रिया है, टेक्नोलॉजी है, जिसमें समुद्र के जो समुद्र है, कोई सागर है, महासागर है, तो उसके ऊपरी सतह का पानी और अंदर का पानी दोनों के बीच के तापमान के अंतर से प्राप्त करके ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। ओटीसी की फुल फॉर्म होती है option D is the correct answer. O means ocean, T means thermal, E means energy, C for conversion. Option D is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन 111, 111 नंबर का इसरो से संबंधित सवाल दिया हुआ है, सही है गलत, चार ऑप्शन दे रखे हैं। इसरो द्वारा पहले भारतीय उपग्रह का निर्माण किया गया और इसे 1975 में, बिल्कुल सही जवाब है, 19 अप्रैल 1975 को भेजा गया था। किसने, कहां से भेजा था? ये भेजा था आपके कपुस्टिन यार से, कपुस्टिन यार स्टेशन से भेजा गया था। ये कहां पर है? ये रशिया में है। कहां है ये? रशिया में है, सोवियत यूनियन में है, सोवियत यूनियन। लेकिन इसने क्या बोला है कि यूएसए से भेजा गया, गलत। एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन इसरो की विपणन मतलब कॉमर्शियल मार्केटिंग टर्म है, मार्केटिंग संभालती है इसरो की, बिल्कुल संभालती है, सही जवाब है। इसरो की master control facility MOF, master control facility M MCF की बात कर रहा है, बिल्कुल। हासन, हासन कहाँ है? कर्नाटक में है। ये भी बिल्कुल सही है कि इसरो की एमसीएफ जो सेंटर है वो हासन कर्नाटक में है। तो इसका दो और तीन, दो ऑप्शन सही है, पहला गलत है। तो क्वेश्चन का सही जवाब option D is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन 112, अल्पविराम के आकार के जीवाणु क्या कहलाते हैं? अल्पविराम, अल्पविराम का मतलब कॉमा की बात कर रहा है। देखो कोकाई, कोकाई जो होता है ये स्फेरिकल होता है। कैसा होता है ये? स्फेरिकल होता है। स्पाइरेलियम ये कैसा होता है? स्पाइरल शेप का होता है। बेसिलाई ये रॉड शेप का होता है, रॉड शेप। कॉमा शेप कौन होती है? कॉमा शेप होती है Vibrio. Option D is the correct answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। 113, तीन ऑप्शन दे रखे हैं, एक मीथेन दे रखा है, नाइट्रस ऑक्साइड दिया हुआ है और एक हेलोन्स दे रखा है। बोल रहा है कि समतापीय मंडल ओजोन के ह्रास के लिए उत्तरदायी कौन है? Which is the responsible, major responsible for the ozone layer depletion present in the stratosphere layer की बात कर रहा है। समताप मंडल के अंदर कौन जिम्मेदार रहेगा? देखो सर्वाधिक जिम्मेदार तो हेलोन्स होते हैं, बिल्कुल सही है। नाइट्रस ऑक्साइड भी जिम्मेदार होती है, मीथेन गैस भी जिम्मेदार होती है, CO2 भी जिम्मेदार होती है। तो ये तीनों की तीनों सही जवाब है। Option D is the, sorry option D नहीं आएगा, डी नहीं आएगा। Option B is the correct answer. One two और थ्री तीनों ही सही हैं। Option B is the correct answer, one two और थ्री। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। वन वन फोर क्या कहता है? बच्चों में यह सबसे बड़ा होता है, लेकिन यौवन की शुरुआत के साथ साथ यह सिकुड़ जाता है और वसा द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है। और इस क्वेश्चन को और आगे बढ़ा देता हूं, बुढ़ापा आते आते, वृद्धावस्था आते आते यह ग्रंथि समाप्ति होने लग जाती है। ऐसी ग्रंथि का आपको नाम पहचानना है। थाइमस है, हाइपोथैलेमस है, पिट्यूटरी है, parathyroid. Option A is the correct answer. Thymus ग्रंथि ऐसी होती है, उम्र बढ़ने के साथ साथ घटती चली जाती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है, इसलिए वृद्धावस्था में रोग जल्दी लगते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे, और ये रहा आपका साइंस के टेक्नोलॉजी से संबंधित सवाल है। लाईफाई, लाईफाई जानते हो? लाइट फिडेलिटी होती है, एक होती है वाईफाई वायरलेस फिडेलिटी, एक होती है लाईफाई लाइट फिडेलिटी। इन दोनों को कंपैरिजन करना है और करेक्ट आंसर का चूज करना है। डेटा ट्रांसफर करने के लिए यह सामान्य बल्ब का इस्तेमाल करता है? बिल्कुल नहीं। Light emitting diode LED bulb इस्तेमाल होते हैं। यह तकनीक प्रकाश के दृश्यमान स्पेक्ट्रम का उपयोग करती है? बिल्कुल करती है। यह विजिबल स्पेक्ट्रम का यूज करती है। लाईफाई की गति वाईफाई की तुलना में धीमी होती है? बिल्कुल नहीं। लाइट फिडेलिटी की स्पीड वाईफाई की तुलना में बहुत ज्यादा होती है, ये गलत है। और क्या कह रहा है ये? लाईफाई वाईफाई से सस्ती तकनीक पड़ती है? जी सही जवाब। LiFi ten times cheaper comparison to WiFi, ये बहुत सस्ती पड़ती है वाईफाई की तुलना में। तो चौथा नंबर भी सही है। सर ऊपर कीजिए। तो इसमें अपना कौन कौन सा सही आया देखिए, नीचे लाओ थोड़ा, देखिए कौन कौन सा अपना आंसर आया था। देखो पहला तो गलत था, दूसरा सही था, तीसरा गलत है, चौथा सही है। दूसरा और चौथा कहां पर आएगा? दूसरा और चौथा ये गया। Option C is the correct answer. Second ये वाला गलत था, ये वाला सही था, ये वाला गलत था और ये वाला सही था। Second four, option C is the correct answer. बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए अब मैं बुलाता हूं मैथ वाले सर।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Pathshala Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि मैं उम्मीद करता हूं आप सबने बहुत अच्छा सा पेपर किया होगा। बहुत ही आसान पेपर आया हमारा मैथ्स का भी, और कंप्लीट आपका पेपर बहुत आसान है। देखिए मैथ्स का जो क्वेश्चन शुरू हो रहा है 116 नंबर से, 116, 116 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन लिखा है, एक व्यापारी कुर्सी को अंकित मूल्य पर 20% और 10% की छूट पर बेचता है। कुर्सी का 2000 रुपए मूल्य है, तो ग्राहक कितना मूल्य चुकाना होगा? दो डिस्काउंट दिए जा रहे हैं, एक 20 और एक 10, उसके बाद ग्राहक को कितना चुकाना पड़ेगा? बहुत ही आसान सा सवाल लाभ हानि का, जहां आंसर बना 1440, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब।
2000 की वस्तु थी, इसमें पहला डिस्काउंट था 20 परसेंट, चार सौ रुपए कम हो गए 1600, और दूसरा डिस्काउंट था 10 परसेंट, यानी एक सौ साठ रुपए कम हो गए, चौदह सौ चालीस रुपए चुकाने पड़ेंगे ग्राहक को। बिल्कुल सही जवाब था। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन था मैथ्स का 119 नंबर। मैथ्स का अगला सवाल आता है 119, 119 नंबर। हाँ आपके साथ बताएंगे सज्जन सर, बताइएगा 119 नंबर सवाल मैथ्स का।
सर बेहद बेहद ही सिंपल सिंपल पेपर आया सर, सभी लोगों को हमने बहुत ज्यादा पढ़ाया, उससे तो सिंपल ही पेपर आया आपका।
बहुत ही आसान सा पेपर मैथ्स का है। जो भी आपको पढ़ाया गया उसका 10 से 20% केवल पेपर में आया है, 20% मात्र।
हाँ बीस परसेंट आया है। आपको हो सकता है कि देखने में थोड़ी प्रॉब्लम हो, विजिबिलिटी थोड़ा सा आपको कम लगे, लेकिन पेपर बेहद ही आपका सिंपल आया है। जहां अभी पहला पारी में जो और मैथ्स की बात की जाए तो बहुत ही सिंपल और बेहद ही आसान सा पेपर आया। देखो इसमें क्या बोल रहा है, ए की आय और बी की आय का अनुपात दे रखा है, तो ए बराबर आपको क्या दे रखा है, ए बराबर आपको दे रखा है, क्या प्रॉब्लम हो रहा है मार्किंग में, ठीक, ए बराबर आपको दे रखा है तीन बटा पांच किसका, बी का, तो ए और रेशियो बी कितना हो जाएगा आपका, तीन अनुपात पांच हो जाएगा। यहाँ पे क्या दे रखा है, सी की आय बी की आय के छह बटा पांच है, सी की आय क्या है छह बटा पांच है बी के, तो सी का अनुपात यहाँ छह हो जाएगा और बी का पांच हो जाएगा, तो बी अनुपात सी कितना हो गया, पांच अनुपात छह हो गया। तो देखो बी कॉमन हो गया आपका, तो ए और सी का रेशियो पूछ लेगा, लेकिन ध्यान से क्या देखना था, इसने बोला सी की आय ए की आय से कितना अनुपात होगा, यानी सी अनुपात ए निकालना है। कई बच्चे गलती कर सकते हैं इसमें थोड़ा सा, तो सी अनुपात ए कितना हो जाएगा बेटा आपका, छह अनुपात कितना तीन, कट के आ गया दो अनुपात एक। बहुत बड़ी गलती क्या कर सकते हैं बच्चे, एक अनुपात दो टिक कर सकते हैं, जल्दीबाजी में गड़बड़ कर देंगे। सर अगला
देखिए रेशो दोनों ही दे रखे थे आपको, दो अनुपात एक बी और एक अनुपात दो बी।
दो,
आपका सही आंसर है दो अनुपात एक। चलिए आगे बताएंगे इसके बाद 124 नंबर क्वेश्चन है नेक्स्ट मैथ्स का, जो 124 नंबर।
इसमें आगे वाला निकालो। यस सर,
देखिए चुनाव का क्वेश्चन आया, परसेंटेज का बहुत आसान सा क्वेश्चन। दो उम्मीदवारों ने चुनाव लड़ा, उनमें से एक को कुल डाले गए मतों का पैंसठ परसेंट मत प्राप्त होता है, वह 420 मतों से चुनाव जीत जाता है। आपसे पूछा गया है यदि कोई मत अमान्य घोषित नहीं किया गया हो तो कुल डाले गए मतों की संख्या कितना है। चुनाव के बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन कराए, सबसे आसान सवाल, इतनी शांति से चुनाव कहीं पर भी नहीं होता, और ये सवाल आपके लिए बना। टोटल अगर आपने 100 माना, पैंसठ परसेंट एक को मिला, बचा हुआ पैंतीस परसेंट दूसरे उम्मीदवार को मिला, यानी हार और जीत हो रही है 30 मत से, और अंतर दे रखा आपको 420 का, 420 है जो 30 के बराबर है, और गुणा कर दिया हमने 100 से, आपका आंसर बना 1400, कुल मतों की संख्या 1400।
चार सौ बहुत बहुत बड़े sir,
डी आंसर आपका बिल्कुल सही Answer.
D is the right answer.
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है मैथ्स का 125 नंबर।
अगला जो क्वेश्चन आपका है,
हाँ सर बताइएगा।
देखिए अगला क्वेश्चन 125 आपका रेशियो से आया है। ये कह रहा है कि यदि हम शिक्षक को छोड़ दें तो 40 छात्रों और एक शिक्षक की कक्षा की औसत आयु 0.5 कम हो जाती है। देखिए 40 तो छात्र और एक शिक्षक हैं, यानी टोटल कितने हो गए 41 लोग। इनका एवरेज क्या बोल रहा है, यदि प्रारंभिक औसत आयु 18 वर्ष है तो शिक्षक की आयु कितनी है। इनका एवरेज 18 था, अगर मैं टीचर को निकाल दूं तो आप बताइए कितना हो गया, पॉइंट कितना आपका पांच कम हो गया। दो तरीके आप यूज कर सकते हो कि अगर मैं मानूं कि अगर एक से लेके चालीस तक लोग हैं तो अब कितना हो गया, सत्रह पॉइंट पांच हो गया, यानी पॉइंट पांच कम हुआ बीस लोगों में, चालीस लोगों में। तो आप कहोगे कि सर बीस कम हो गया और अट्ठारह यहां था ही टीचर का, तो अट्ठारह प्लस बीस कितना हो गया आपका अड़तीस। पर हो सकता है ये बात आपको समझ में नहीं आए कि सर ये क्या कर दिया। सबसे सिंपल तरीका है कि भाई जितने लोग गए तो वो वही है आपके, लेकिन आप ऐसे मत करो। एक और सिंपल तरीका हमने आपको बताया है कि इकतालीस इंटू अट्ठारह करूंगा मैं तो ये हो गया कितना आपका अट्ठारह कम अट्ठारह और अट्ठारह बहत्तर और कितना तिहत्तर, सात सौ अड़तीस हो गया टोटल। एक अगर टीचर चला गया तो बच्चे कितने हैं चालीस, चालीस इंटू अगर मैं कर रहा हूं सत्रह पॉइंट कितना पांच, तो ये हो गया टोटल कितना आपका सात सौ। तो ये जो डिफरेंस आएगा किसका आएगा, टीचर का आएगा। सही बात है कि नहीं है? तो टीचर की उम्र सर कितनी हो जानी है, अड़तीस वर्ष हो जाएगी। देखिएगा <laughs> अलग अलग क्वेश्चन बता रहे हैं, एक एक क्वेश्चन बहुत ज्यादा है ना आपके गणित में, इसलिए हम लोग एक एक क्वेश्चन बता रहे हैं। आगे देखेंगे
चलिए इसके बाद 130 नंबर क्वेश्चन है एक और आपका मैथ्स का, 130 नंबर।
एक सौ तीस हिंदी वाले सर के लिए अभी
देखिए 130 नंबर ये ब्याज का क्वेश्चन, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के डिफरेंस में बना क्वेश्चन, आपको चार चार तरीके से क्वेश्चन कराए गए। यहाँ बहुत ही आसान सा सवाल, ब्याज की दर दे रखी है पांच परसेंट और टाइम दिया गया आपको दो साल। साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर दे रखा है पच्चीस रुपए, आपसे पूछी गई है राशि कितना होगा, प्रिंसिपल बताना है। आप चाहे तो परसेंटेज से बना सकते हैं, साधारण ब्याज होगा दो साल के लिए दस परसेंट और चक्रवृद्धि ब्याज का परसेंट बनेगा दस पॉइंट पच्चीस, दस पॉइंट पच्चीस। आपको हर तरीके से सवाल कराया गया है, रेशियो से भी कर सकते हैं, पास्कल ट्रायंगल से भी कर सकते हैं और परसेंटेज से बनाना चाहें तो बना सकते हैं। हाँ अशोक बिल्कुल सही जवाब है, दस हजार बिल्कुल सही जवाब।
अशोक का बिल्कुल सही है।
यहाँ अंतर आ रहा है पॉइंट पच्चीस परसेंट का और अंतर दे रखा है पच्चीस का, पच्चीस बराबर है पॉइंट पच्चीस परसेंट के और मूलधन हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है। सौ से गुणा कर दिया, पॉइंट को डाया एक बार और सौ से गुणा हुआ, पच्चीस से पच्चीस कट गया, आपका आंसर बना ऑप्शन डी दस हजार, बिल्कुल सही जवाब।
मैथ्स और रीजनिंग के कुल मिला के आपके पंद्रह क्वेश्चन आए हैं मैथ्स और रीजनिंग के। अब भवानी जी आ रहे हैं जो आपके इंग्लिश का, वो सॉरी हिंदी का क्या करेंगे, सॉल्यूशन करेंगे। जी जी सर।
नमस्कार साथियों, आ, हिंदी का जो पेपर हुआ, आ, एक दो सवाल ऐसे थे जो आ, कह सकते शब्दकोश के वो आपको परेशान कर सकते, बाकी ऐसा कोई प्रश्न नहीं था जो आपको परेशान। देखो बहुत सरल सा सवाल, और जैसा कि मैंने बोला था कि परीक्षा के अंदर ध्वनि एवं ध्वनियों का वर्गीकरण, यहाँ पर वर्णमाला नहीं लिखा था, ध्वनि एवं ध्वनियों का वर्गीकरण ये अपने आप में वर्णमाला ही है, और इससे एक सवाल पूछा था, ये आपको मैंने वर्णमाला पढ़ाते समय सारी बातें बताई। व्यंजन वर्णों के संबंध में कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है, आपको यहां से एक विकल्प ढूंढना जो सुमेलित नहीं है।
च छ स्पर्श व्यंजन संघर्षी बिल्कुल सही है। य व को हम संघर्षहीन भी कहते हैं, अर्धस्वर भी कहते हैं, बिल्कुल सही है। और ग और ग स्पर्श व्यंजन, ये भी बात बिल्कुल सही है। और श और श संघर्षहीन, ये बिल्कुल बात सही नहीं है, अर्थात ये। और संघर्षहीन कौन कौन होते हैं तो आपको याद रखना य और व होते हैं। संघर्षहीन कौन होते हैं? य और व होते हैं। यहाँ पर क्या है? श श श श जो होते हैं ये तो संघर्षी होते हैं। क्या होते हैं? संघर्षी। तो आपका जो विकल्प सही होगा वह बी नंबर हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, बिल्कुल आपके सही होना चाहिए। नाटक के अंत में प्रयुक्त मांगलिक पद के लिए सार्थक शब्द है। ये अब संस्कृत भाषा से सवाल उठाया गया है, तो ये शब्दकोश के लिए एक नया सवाल था और इसका सही अर्थ हो जाता है भरत वाक्य, जो नाटक के अंत में गाए जाते हैं। अब अगला शब्द देखोगे सवाल, अयादि संधि की दृष्टि से असुमेलित विकल्प का चयन कीजिएगा। अब याद रखिएगा, कल विशाल मेगा मार्ट में कक्षा हुई थी, उसमें अयादि संधि पढ़ाई थी और मैंने बताया भी था कि ये परीक्षा में कल आ सकता और आ भी गया। गोधन ऐषणा बिल्कुल सही है, विनयधन अक बिल्कुल सही है, असुमेलित ढूंढना है, लोधन इत्र लवित्र बिल्कुल सही है, विधेयधन अक ये गलत है, इसमें यहाँ पर दो मात्रा आनी चाहिए, ये होना चाहिए आ की वजह से विधेय धन अक होना चाहिए, ये बिल्कुल सही होता है। तो असंगत पूछा, असंगत ही है। अगला सवाल, असंगत विकल्प का चयन कीजिए। आपको क्रियाएं पढ़ाई थी, उनमें से सवाल आया, पुलिस ने चोर पकड़ाया। अब खुद कर्ता कार्य न कर किसी अन्य से करवाता है, उसे प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं, बिल्कुल सही है। लड़के मैदान में दौड़ रहे हैं, कर्ता जरूर है, कर्म नहीं है, अकर्मक क्रिया बिल्कुल सही है। उसने सेब खाया, क्या खाया? सेब, सकर्मक क्रिया है। और लिखा है माताजी प्रतिदिन बाग में जाते, रंजक क्रिया नहीं है, ये आपका असंगत विकल्प, ये बिल्कुल सही है। अगला सवाल देखिएगा, निम्न में से किस विकल्प के सभी शब्दों में उपसर्ग व प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ? देखो यहाँ पे सभी में उपसर्ग है, अव अव अव, यहाँ पर भी है, परंतु यहाँ पर देखोगे कोई उपसर्ग नहीं है, सारे प्रत्यय। ये विकल्प बिल्कुल सही होगा जिसके अंदर वी उपसर्ग है, चर धातु है, ये प्रत्यय इसमें भी है, इसमें भी है, विकल्प आपका सही हो जाएगा बी ऑप्शन। ठीक है, चलिएगा अगला सवाल, निम्न में से कौन सा शब्द संज्ञा से निर्मित विशेषण नहीं है? संज्ञा से विशेषण बनाना है, प्रत्यय को अलग कीजिए, तुरंत पता चल जाएगा। इन सभी के अंदर दानव संज्ञा शब्द है, मानव संज्ञा शब्द है, निंदा संज्ञा शब्द है, चिंतन, चिंतन भाववाचक संज्ञा है, दिखाई नहीं देती, चिंतन को केवल महसूस किया जाता है, ये केवल संज्ञा शब्द है, ये विशेषण नहीं है। चलिएगा अगला सवाल, किस शब्द में एलोकेशन शब्द का हिंदी पारिभाषिक शब्द सही है? एलोकेशन को हम कह सकते हैं नियतन, क्या कहेंगे? नियतन, ए ऑप्शन सही है। अगला देखिएगा, निम्न में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा, बहुत सरल सा सवाल आया।
भाषा में धीरे धीरे शब्द लोप हो जाते, भाषा में धीरे धीरे शब्दों का लोप हो जाता, शब्द नहीं, यहाँ बहुवचन करना था इसलिए ये गलत है। उसे परम सत्ता पर विश्वास है, बिल्कुल सही है। अगला, उसने मेरे शब्दों पर ध्यान नहीं दिया, उसने मेरी बातों पर ध्यान दिया नहीं, शब्दों की जगह क्या आना चाहिए, बातें। और उज्जैन में अनेक दर्शनीय स्थल देखने योग्य, देखो दर्शनीय का मतलब ही देखना, और यहाँ पर भी ये, तो ये इन दोनों की वजह से गलत हो गया, तो विकल्प सही होगा आपका बी, उसे परम सत्ता पर विश्वास है। अगला देखिएगा, विलोम शब्द की दृष्टि से संगत विकल्प का चयन कीजिएगा। देखिएगा, अधम से उत्तम बिल्कुल सही है, अज्ञ से विज्ञ बिल्कुल सही है, अग्र से पश्च बिल्कुल सही है, बाकी जो सारे ऑप्शन जो है वो असंगत है, उनमें कोई सही नहीं। अगला सवाल, किस विकल्प में तत्पुरुष समास का प्रयोग नहीं हुआ? देखो, शपथ के लिए पत्र, इसमें आप विभक्ति चिन्ह देखोगे के लिए आएगा, शपथ के लिए पत्र, और ये ख्याति को प्राप्त पढ़ा रखा आपको कॉपी के अंदर, ख्याति प्राप्त, ख्याति को प्राप्त, और सेवा के लिए निवृत्ति, अंधविश्वास। ये यहाँ पर विश्वास की विशेषता बता रहा, विश्वास कैसा, अंधा, अंधा है जो विश्वास, इसके अंदर समास जो होगा वह आपका होगा कर्मधारय। क्या हो जाएगा, कर्मधारय। आपको पूछा तत्पुरुष का नहीं है, ए विकल्प सही होगा। ओके, हम्म, चलिएगा, उम्मीद करता हूं आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, और जो हमने पढ़ा है वही परीक्षा में आया, और एक सवाल जो नया था वो भरतनाट्य वाला वो आपको बता दिया गया। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
एक सौ एक
पवन सर लाए हैं। इंग्लिश दिखानी है आपको?
छोटा कर लो।
कर दो। इंग्लिश दिखानी है क्या?
नहीं, इंग्लिश ही दिखानी है, हिंदी क्या थोड़ा छोटा कर।
हिंदी तो दिख रही है, इंग्लिश दिखानी है तो दिखेगा नहीं बच्चों को।
हाँ हाँ दोनों दिखा, बस बिल्कुल जी। देखिए दोस्तों, अपने CET के पेपर में कंप्यूटर के क्वेश्चंस भी आए हैं। तो कंप्यूटर में जो है नंबरिंग 101 से स्टार्ट है। कंप्यूटर में दे रखा है एनटीएफएस का पूरा नाम, एनटीएफएस का पूरा नाम पूछा है। तो देखिए एनटीएफएस का पूरा नाम तो होता है क्या, न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम, लेकिन यहाँ पर सब में दे रखा है न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम, यहाँ पर भी है न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम, यहाँ पर भी है। मतलब यहाँ पर दो ऑप्शन आपके सामने आ रहे हैं। लेकिन आगे क्या किया इसने, यहाँ पर एप्पल लगाया हुआ है और यहाँ पे क्या लगा रखा है, माइक्रोसॉफ्ट। यहाँ से इसका आंसर निकलेगा। तो यहाँ से निकलेगा कि ये किसके साथ में आया था, ये विंडोज के साथ में आया था।
और विंडोज जो है किसका है? माइक्रोसॉफ्ट का है। तो देखेंगे कि विंडोज का जो है उन्नीस नाइनटीन नाइनटी थ्री में सबसे पहले जो एक रिलीज हुआ था और वो जो संस्करण रिलीज हुआ था विंडोज का थ्री पॉइंट के नाम से जो आया था वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था और उसका नाम क्या था? एनटी थ्री पॉइंट वन। तो विंडोज एनटी थ्री पॉइंट वन था उन्नीस सौ तिरानवे में जो आया था, उसके साथ में सबसे पहले किसको उपयोग लिया गया था? न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम का। मतलब विंडोज का है इसलिए इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है अपने को, एक सौ दो नंबर का क्वेश्चन अपने सामने है। In context of MS Word 2019 the key stroke to go the location of the last change, मतलब लास्ट चेंज पर जाने के लिए आपको कौन सी की दबानी होती है। तो लास्ट चेंज पर जाने के लिए देखो वैसे तो शिफ्ट प्लस एफ फाइव अपने दो काम आती है। एक तो इसका कौन से काम आता है कि आप इससे क्या कर सकते हो, करंट लोकेशन से, करंट स्लाइड से अपन क्या कर सकते हैं, अपने पावर पॉइंट में शो कर सकते हैं। और दूसरा जो है अपने पास में पूछा है किसने इसमें एमएस वर्ड में, अगर ये पावर पॉइंट में क्वेश्चन होता तब तो आपके पास में क्या आ जाता करंट स्लाइड से, लेकिन ये वर्ड में जब पूछता है तो वर्ड में इसका आंसर कौन सा आ जाएगा, शिफ्ट प्लस एफ फाइव, जो आपके लास्ट जो आपने चेंज किया है वहां पर ये पहुंचा देता है। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, ए। नेक्स्ट देखिए एक सौ तीन नंबर का क्वेश्चन बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन दिया गया है, पावर फंक्शन काम में लिया है और ये फंक्शन हमेशा किस में आते हैं, एक्सेल में सबसे ज्यादा काम में आते हैं। तो देखिए पावर फंक्शन क्या करता है, जैसे मान लीजिए अपन कुछ भी लिखते हैं, अगर मैंने यहाँ पे दिया फाइव पॉइंट थ्री, तो यहाँ पर कोमा लगाकर जो भी अपन चीजें लिखते हैं वो क्या होता है, उसके पावर लग जाती है इस तरीके से। अब इस पांच को कितनी बार गुणा करेंगे अपन, तीन बार गुणा करेंगे। तो इसी प्रकार से यहाँ पर भी ये तो कौन सा गलत हो गया क्योंकि ये लगा रखा है, इसमें खुद ने पावर लगा दिया, जो पावर में है यहाँ इंटू लगा दिया। यहाँ पर इसने सही आंसर दिया है क्योंकि क्या कर रहा है, टू की पावर कितनी आ जाएगा, तीन, तो दो को कितनी बार गुणा करेंगे, तीन बार गुणा करेंगे। दो को अपन टू की पावर थ्री है तो कितना का चार और चार दूने आठ, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, आठ हो जाएगा। इसका मतलब सही कौन सा है इसमें, कोमा लगाकर सही आता है, बाकी तीनों क्या हो गए, गलत हो गए। नेक्स्ट देखिए ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा लंबा चौड़ा दिया है लेकिन मैच करने इसमें, तो देखिए मैच करने के लिए यहां पर एक एक चीज देखनी पड़ेगी। पहली चीज क्या कह रहा है, बार कोड, कॉलम ए और कॉलम ए, इनसे आपको मैच करना है और फिर जाके आपके इसका आंसर निकलेगा। तो सबसे पहले दे रखा है कौन सा, बार कोड। तो बार कोड देखिए किसके लिए काम में आता है। तो यहाँ पर एक एक चीज अगर देखेंगे कि बार कोड है, तो बार कोड कई बार अपन ने देखा कि कोड के रूप में इस तरीके से जो चीजें लिखी रहती है, अपन देखते हैं ऐसे डंडे से खींचे रहते हैं, और ये कई बार अपन देखते हैं कि इनसे किसी भी तरह की प्राइस वगैरह ज्ञात कर सकते हैं। तो बताओ बार कोड जो है ये किसके लिए काम में आते हैं, यहाँ पर किस कई डिपार्टमेंटल स्टोर में ये काम में आता है, तो ये किसका हो जाएगा, बार कोड के लिए हो जाएगा, जो अमाउंट से संबंधित या डिपार्टमेंटल स्टोर में इसका उपयोग होता है। दूसरी चीज क्या दे रखी है, ऑप्टिकल मार्क रीडर, तो ओ एम आर, तो ओ एम आर का जो आपका जो टेस्ट हुआ है वो बिल्कुल इसी पे हुआ होगा। ये क्या हो जाएगा आपका ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट जो आते हैं वो इसी से संबंधित होते हैं, ऑप्टिकल मार्क रीडर। इसमें आपको क्या करने पड़ते हैं, गोल खाने होते हैं, उनमें किसी एक को आपको डार्क करना पड़ता है। नेक्स्ट है M I C R, magnetic ink character reader और रिकॉग्निशन। इनका जो सबसे ज्यादा उपयोग होता है वो कहाँ पर होता है, आपके पास में चेक बुक्स में, बैंक में, इसमें काम आता है। तो ये आ जाएगा आपका क्या, एम आई सी आर। अब इसमें और दे रखा है क्यू आर कोड। कई बार अपन ने देखा है क्यू आर कोड इस तरीके से कोड जिसमें अपन पैसे वगैरह ट्रांसफर करते हैं और पतासी वतासी कुछ भी खाते हैं तो उसमें दस रुपए भी यहीं से आजकल ट्रांसफर करते हैं। तो ये वाला कोड कौन सा कहलाता है, क्विक रेस्पॉन्स कोड। तो क्विक रेस्पॉन्स कोड यहाँ पर अपन देखेंगे कि इनमें सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन सा आ रहा है, तो ये आ रहा है देखो ऑनलाइन पेमेंट, आप इसे बिल्कुल कर सकते हो। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, क्यू आर कोड हो जाएगा। ये हो गया। और अब दे रखा क्या, ओसीआर, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर और रिकॉग्निशन। यहाँ पर देखेंगे तो इसका मतलब अपने आप ही वैसे तो बच गया, लेकिन ये क्या करता है, प्रिंटेड पेज को एडिटेड फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देता है। और ये हो गया कौन सा आपका ओसीआर। अब देखिए यहाँ पे बहुत अच्छा क्वेश्चन बनाया है इन्होंने। अब इसका अगर ऑप्शन देख लेंगे तो ऑप्शन देखिए पहला किसके साथ आ रहा है और इनमें सही ऑप्शन जो है अपने को यहाँ पर देखना है कि कौन सा किसके साथ में। तो देखिए एक के साथ में तीन है, तो ये एक के साथ में ओ एम आर, एक के साथ में, एक के साथ में दो है क्या, पहले एक देखते हैं, एक के साथ में ओ एम आर कौन से नंबर पर है ये, ये तो हो गया बी, और ये क्यू आर कोड हो गया आपके कौन सा डी, और बार कोड हो गया आपका ए।
और एम आई सी आर हो गया आपके, बहुत टिपिकल जो है इसको बना दिया गया है इस तरीके से। और ये कौन सा हो गया, ई। अब इसका देखेंगे कि एक में बी, ठीक है, एक में बी ओ एम आर यहाँ पर है, तो इसका सही आंसर अब देखो बहुत ही पेचीदा इसको बना दिया गया है। इसका मैच अपने को करना है कि किस किस तरीके से मैच हो रहा है। तो इसमें एक में ये है बार कोड, तो बार कोड अपन ने दे रखा है यहाँ पर, तो ये हो गया एक में तीन है, तो एक में तीन ये तो कट हो गया, एक में तीन ये बात तो सही है। और बी में एक है, तो बी में अपने एक है, बिल्कुल ये बात भी सही है, तो अब ये वाली बात भी यहाँ तक तो सही है। सी में चार है, तो सी और M I C R, M I C R यही है क्या, बिल्कुल यहाँ तक भी सही है। और डी में क्यू आर, डी में दो दे रखा है क्या, क्यू आर दो, ये भी सही है। और ई में पांच, ई ओ सी आर इसमें पांच, भाई मिलता गया, ये देखो ये रहा। तो इसका सही आंसर अपने कौन सा हो जाएगा, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो इसमें बहुत ही ज्यादा टिपिकल बना है, पहले तो ये नहीं दिए, पहले ये मैच करो फिर इस मैच से और मैच करो, तो बहुत ज्यादा घुमा फिरा के इस क्वेश्चन को किया गया। तो यहाँ पर अपन देखेंगे कि अपने जो है क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन आए थे। अब आपके सामने जो है और सॉल्यूशन लेके आ रहे हैं हमारे अवधेश सर, तो बने रहिएगा।
हाँ जी भाई, पहले तो ये बताओ क्लास नोट से पेपर आया कि नहीं आया पॉलिटी में? जो आपने टेन प्लस टू में पढ़ा है और टेन प्लस टू से ही आपने ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन का आपने पेपर सॉल्व कर दिया, यानी अगर टेन प्लस टू का जो मैंने आपको क्लासरूम के अंदर जो पॉलिटी पढ़ाया था उसमें से यदि एक प्रश्न को छोड़ दे, क्योंकि सिलेबस, अ, बड़ा था, तो उसमें से एक प्रश्न के अलावा सारे प्रश्न आपकी क्लासरूम से आए हैं, एक भी प्रश्न आपका बाहर नहीं है। अगर आप ढंग से देखो तो, क्लास नोट से देखो तो है या नहीं, आप अपनी ईमानदारी से बताओ। सारे के सारे पॉलिटी के प्रश्न मैंने आपको कराए हैं और क्लासरूम के अंदर कराए हैं, एक भी आपका प्रश्न नोट्सों से बाहर नहीं है, सिर्फ एक प्रश्न को छोड़ दे, और वो भी इसलिए बाहर है क्योंकि वो टॉपिक आपके टेन प्लस टू में नहीं है, वो ग्रेजुएशन वाले में था, इसलिए वो बाहर है। बाकी सारे प्रश्न आपके नोट्सों से हूबहू, मैं आपको पीडीएफ अगर यहाँ पर डाउनलोड करके दिखा सकता हूं, क्लास नोट्स वर्सेज प्रश्न, सब कुछ आपको क्लास नोट्स के अंदर मैंने लिखा रखा था। अब पहले हम करंट के साथ साथ करंट और पॉलिटी दोनों को सॉल्व करेंगे। तो प्रश्न नंबर एक, और प्रश्न नंबर एक के अंदर आपसे पूछा गया है कि जो राष्ट्रीय केसर मिशन निम्नलिखित में से किसकी उपयोजना के रूप में लॉन्च किया गया है? देखिए राष्ट्रीय जो केसर मिशन था ये 2011-12 से पहले से चल रहा था और ये लेकिन जम्मू कश्मीर के अंदर था ओनली। अब भारत सरकार के द्वारा इसे उत्तर पूर्वी भारत में पूरी तरह इसे विस्तारित कर दिया गया और इसे जिस योजना के अंतर्गत शामिल किया है वो है राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के रूप में, के अंतर्गत इसे एक उपयोजना के रूप में क्या किया है, लॉन्च किया है। तो पहला आंसर होगा इसका यानी राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, ये आपको ध्यान रखना है। फिर लीजिए साहब चौथा प्रश्न जो आपका पॉलिटी संबंधित है, और चौथा प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है और क्लासरूम का अक्सर मैं आपको यहाँ पर बात भी करता रहता था कि एकमात्र टीकाराम पालीवाल ऐसे मुख्यमंत्री है जो उप मुख्यमंत्री भी रहे थे, यानी एक ऐसा मुख्यमंत्री जिसका डिमोशन हुआ था। ये बात मैं आपसे क्लासरूम के अंदर करता था और वही प्रश्न आ गया। देखिए टीकाराम पालीवाल राजस्थान के एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री है जो उप मुख्यमंत्री भी रहे। देखिएगा आपको याद होगा कि जब उन्नीस सौ बावन के अंदर हमारी पहली लोकसभा, पहली विधानसभा का गठन हुआ तो जो जयनारायण व्यास थे वो दो जगह से चुनाव हार गए थे, जो यानी आपके जोधपुर से भी चुनाव हारे थे और जालौर से भी चुनाव हारे थे। तो ऐसी परिस्थिति में जो टीकाराम पालीवाल थे दौसा की महुआ सीट से चुनाव जीत कर आए थे, उन्हें राजस्थान का पहला निर्वाचित मुख्यमंत्री बनाया गया। फिर बाद में सत्रह सीटों पर उपचुनाव हुए और किशनगढ़ वाली जो सीट थी वहां से जयनारायण व्यास उपचुनावों में जीत कर आए। तो फिर टीकाराम पालीवाल ने इस्तीफा दिया और जयनारायण व्यास राजस्थान के मुख्यमंत्री बने। जब जयनारायण व्यास राजस्थान के मुख्यमंत्री बने तो उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ चौवन तक टीकाराम पालीवाल राजस्थान के उप मुख्यमंत्री बने। तो पहला विकल्प आपका सही है, ये राजस्थान के एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री है जो उप मुख्यमंत्री भी रहे। विकल्प दो की बात करते हैं तो हरिशंकर भावड़ा राजस्थान में अब तक सबसे लंबे समय तक उप मुख्यमंत्री रहे। आपको याद होगा क्लासरूम के अंदर मैंने आपको पांच उप मुख्यमंत्रियों के नाम लिखाए थे। सबसे पहले उप मुख्यमंत्री मैंने आपको टीकाराम पालीवाल बताए, दूसरे मैंने आपसे कहा था कि दूसरे जो उप मुख्यमंत्री थे वो हरिशंकर भावड़ा थे और ये भैरव सिंह शेखावत के समय उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर उन्नीस सौ अट्ठानवे तक राजस्थान के दूसरे उप मुख्यमंत्री रहे। तीसरे उप मुख्यमंत्री रहे थे बनवारी लाल बैरवा, जो अशोक गहलोत के समय दो हज़ार दो के एक से दो के बीच में रहे। और फिर रही आपकी कमला बेनीवाल, जो राजस्थान की एकमात्र महिला उप मुख्यमंत्री है, वो दो हज़ार तीन में रही। और पांचवें जो मुख्य उप मुख्यमंत्री रहे वो रहे सचिन पायलट, जो दो हज़ार अठारह से दो हज़ार बीस तक रहे हैं। तो विकल्प दोनों सही है, पहला भी सही है और दूसरा भी सही है। तो इसका जो सही विकल्प होगा वो ए होगा, सॉरी इसका विकल्प होगा आपके एक और दो दोनों सही, यानी डी विकल्प होगा, एक व दो दोनों सही होंगे। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला है पांचवा प्रश्न।
और ये करंट का प्रश्न है, राजस्थान के किस जिले में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया 2021 के नवीनतम सर्वेक्षण में सीमेंट ग्रेड लाइमस्टोन के विशाल भंडार मिले हैं? देखिए ये जो विशाल भंडार मिले हैं आपके जैसलमेर में मिले, कहां मिले? जैसलमेर में मिले हैं, ये आपको ध्यान रखना है। करंट का प्रश्न है। अगला प्रश्न पर चलो, और अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या 9, प्रश्न संख्या 9, और बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि राजस्थान विधानसभा के पहले प्रोटेम स्पीकर कौन थे? बच्चा बच्चा जानता है कि ये सबसे इजी प्रश्न है। महाराज संग्राम सिंह राजस्थान विधानसभा के पहले प्रोटेम स्पीकर बने थे, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर आपसे पूछ ले कि सर्वाधिक बार प्रोटेम स्पीकर बनने वाले व्यक्ति कौन है, तो वो पूरन चंद बिश्नोई है। ये 3 बार राजस्थान के अंदर प्रोटेम स्पीकर रहे हैं। इसके अलावा यशवंत सिंह नाहर भी राजस्थान के प्रोटेम स्पीकर रहे हैं, नारायण सिंह मसूदा भी राजस्थान यानी विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर रहे हैं। तो चारों ये प्रोटेम स्पीकर है। आपसे यहाँ पहला पूछा है तो महारावल संग्राम सिंह है, ये पहले प्रोटेम स्पीकर थे, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर आपसे सर्वाधिक बार पूछ ले तो सर्वाधिक बार 3 बार रहे हैं पूनम चंद बिश्नोई, ये आपको ध्यान रखना है। प्रश्न संख्या 10, राजस्थान में नियोजन विभाग की स्थापना कब हुई? राजस्थान के अंदर नियोजन जो विभाग की स्थापना हुई है वो जुलाई उन्नीस सौ तिरपन में हुई है। कब हुई है? जुलाई उन्नीस सौ तिरपन में हुई है, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है 11वां प्रश्न, सीमा सुरक्षा बल द्वारा जनवरी 2022 में राजस्थान की सीमा पर कौन सा अभियान चलाया गया? जो हमारी पाकिस्तान बॉर्डर है वहां पर राजस्थान ये बीएसएफ के द्वारा जो चलाया गया वो अभियान था ऑपरेशन सर्द हवा। कौन सा था? ऑपरेशन सर्द हवा। अगला प्रश्न है 12वां, और 12वां प्रश्न है कि राजस्थान में सॉरी निम्न में से किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में platinum green railway station rating दी गई है? तो ये भैया जोधपुर रेलवे स्टेशन है। कौन सा? जोधपुर, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है तेरहवां, सॉरी तेरहवां नहीं है, ये इकोनॉमिक्स का है। अगला प्रश्न है आपका अठारहवां, अठारहवां, और अठारहवां प्रश्न है कि निपुण, निपुण भारत मिशन क्रियान्वित किया जा, क्रियान्वित किया जा रहा है। देखिए निपुण भारत मिशन की बात करें तो निपुण भारत मिशन का उद्देश्य जो हमारी शिक्षा मंत्रालय के द्वारा या भारत सरकार के द्वारा जो नई शिक्षा नीति जारी की है, उस नई शिक्षा नीति के अंतर्गत शिक्षा को कैसे मजबूत बनाया जाए, साक्षरता को कैसे बढ़ाया जाए, एक व्यक्ति को शिक्षित कैसे बनाया जाए, शिक्षा में क्या-क्या सुधार किए जाए, उन सुधारों में एक सुधार किया गया है निपुण भारत मिशन। ये अभियान जो चलाया जा रहा है वो शिक्षा मंत्रालय के द्वारा चलाया जा रहा है और इसका संबंध शिक्षा से है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है आपका, और ये प्रश्न आपका पॉलिटी का, सॉरी अगला प्रश्न है आपका, एक मिनट, हाँ जी, ये है आपका 26वां नंबर का प्रश्न और ये पॉलिटी से है कि राजस्थान में नगर पालिका अध्यक्ष के विरुद्ध अविश्वास के प्रस्ताव पर विचार करने के लिए किसी बैठक के गठन के लिए गणपूर्ति उसके मतदान हकदार व्यक्तियों की कुल संख्या की होगी। तो भैया देखिए एक बटा तीन होती है, कितनी होती है? एक बटा तीन। देखिए अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए एक बटा तीन सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए, पहली बात। और दूसरी बात आपको यह याद रखना है कि अगर मान लीजिए इसे पारित कराना है तो तीन बटा चार है, पारित कराने के लिए तीन बटा चार और वैसे एक बटा तीन, तो ये आपको ध्यान रखना है। प्रश्न इसका बी सही होगा, क्या होगा? बी सही होगा, ये आपको ध्यान रखना है, एक बटा तीन। बढ़िए आगे सत्ताईसवां, और सत्ताईसवां प्रश्न है कि राजस्थान राज्य सूचना आयोग सूचना नहीं देने पर अधिकतम कितनी राशि का जुर्माना आरोपित कर सकता है? तो ढाई सौ रुपए प्रतिदिन से लेकर अधिकतम जो राशि है वो पच्चीस हजार रुपए है। कितनी? पच्चीस हजार रुपए। तो न्यूनतम राशि पूछे तो ढाई सौ रुपए और अधिकतम पूछे तो पच्चीस हजार। तो सही आंसर होगा आपका कितना? पच्चीस हजार। ये आपको ध्यान रखना है, कितना? पच्चीस हजार। अगला प्रश्न है उनतीसवां, और उनतीसवां प्रश्न है कि जनवरी 2023 में 108वीं इंडियन साइंस कांग्रेस आयोजित होगी और हो गई, अभी तीन चार दिन पहले हुई है, और ये हुई है आपके कहां पर? नागौर के अंदर। कहां हुई है दोस्तों? नागौर के अंदर। ये आपको ध्यान रखना है, इसका सही विकल्प होगा नागौर। क्या होगा? नागौर। बढ़िया, अगला प्रश्न है आपका चौंतीसवें नंबर का, चौंतीसवें नंबर का प्रश्न है और ये करंट का प्रश्न है चौंतीसवें नंबर का। और प्रश्न के अंदर कहा गया है कि फ्रेंच ओपन 2022 में महिला एकल की विजेता कौन रही? महिला एकल की जो विजेता रही है वो रही है आपकी इगा स्वागातेक, और ये इगा स्वागातेक रहने वाली कहां की है? पोलैंड की रहने वाली है। कहां की? पोलैंड की रहने वाली है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये आपके क्या नाम है? तो ये नाम है आपका इगा स्वागातेक, और ये फ्रेंच ओपन 2022 में महिला एकल की विजेता बनी है, इसका आपको ध्यान रखना है। अगला है पैंतीसवां नंबर, और ये आपके पॉलिटी से संबंधित है। और पैंतीसवां है कि राजस्थान में राज्य वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? आपको याद होगा मैंने आपसे कहा था कि राजस्थान के अंदर पहले वित्त आयोग का गठन किया गया था। कब किया गया था? तो पहले वित्त आयोग का गठन किया गया था चौरानवे के अंदर, और इसने पिचानवे से काम करना प्रारंभ किया था। और पिचानवे से लेकर 2000 तक जो पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष रहे थे वो रहे थे के के गोयल, यानी कृष्ण कुमार गोयल। कौन रहे थे? कृष्ण कुमार गोयल। ये आपको ध्यान होना चाहिए, पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष थे।
दूसरा जो वित्त आयोग के अध्यक्ष थे वो थे आपके हीरालाल देवपुरा। ये सेकंड वित्त आयोग यानी दूसरे वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे आपके? तो ये थे आपके हीरालाल देवपुरा। तीसरे वित्त आयोग के लिए तो माणिकलाल सुराना, क्या था? माणिक चंद सुराना, ये तीसरे वित्त आयोग के हैं। ये दूसरे के थे हीरालाल देवपुरा और ये है आपके यानी तीसरे वित्त आयोग के। एस के घोष तो आपके आरपीएससी के यानी अस्थायी अध्यक्ष रहे हैं, कार्यवाहक जो अध्यक्ष रहे आरपीएससी के वो कौन रहे हैं? एस के घोष, ये आपको ध्यान रखना है। कार्यवाहक अध्यक्ष ये एस के घोष रहे हैं। तो आपसे पहला पूछा है तो पहले आपके के के गोपाल यानी कृष्ण कुमार गोपाल, ये नाम आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है आपका, और ये अगला प्रश्न आपका है, आ, एक मिनट, अगला प्रश्न आपका उनतालीसवें, सॉरी अड़तीसवें, अड़तीसवां तो है ही नहीं इसमें, हाँ उनतालीसवें नंबर का प्रश्न है, उनतालीसवें नंबर का प्रश्न है और वो है राजस्थान लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2021 के अंतर्गत प्रथम, हाँ सॉरी 2011 के अंतर्गत प्रथम अपीलीय प्राधिकारी के निर्णय के विरुद्ध कितने दिनों में द्वितीय अपीली प्राधिकारी को अपील की जा सकती है? तो देखिएगा, प्रथम अपील अधिकारी की अगर पूछे तो प्रथम अपील अधिकारी की 30 दिन और द्वितीय अधिकारी की पूछे तो द्वितीय अधिकारी की 60 दिन। तो यहां पर आपसे पूछा है कि प्रथम अपीलीय प्राधिकारी के निर्णय के विरुद्ध, तो निर्णय के विरुद्ध अगर आप द्वितीय अपील अधिकारी को जाओगे तो वहां पर आपको 60 दिन के भीतर भीतर आप अपील कर सकते हो, यानी जिस तारीख को उसने तारीख से लेकर 60 दिन तक आप जा सकते हो। तो सही आंसर होगा आपका डी। कौन सा होगा? डी। अगला प्रश्न आइए, और अगला प्रश्न है आपका इक्यावनवे नंबर का, इक्यावनवे नंबर का प्रश्न है, और इक्यावनवे नंबर का प्रश्न है आपका, बहुत ही इजी प्रश्न है, ये तो आप सभी जानते होंगे कि पंद्रह वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो एन के सिंह थे। कौन थे? एन के सिंह थे। ये तो बहुत इजी प्रश्न है, आप इसे आसानी से हल कर दोगे, ये तो बहुत इजी है, एन के सिंह। अगला प्रश्न है आपका तिरपन नंबर, अगला प्रश्न तिरपन नंबर राज्यपाल से संबंधित, और, और इसके अंदर पूछा है कि राजस्थान के राज्यपाल पदेन कुलापति होते हैं, तो राजस्थान के सभी विश्वविद्यालयों के ये क्या होते हैं, राज्य विश्वविद्यालयों के क्या होते हैं, कुलाधिपति होते हैं। तो आंसर इसका सी सही होगा। क्या होगा? सी सही होगा। इसके बाद सत्तावन नंबर का प्रश्न, सत्तावन नंबर 57, 57, 57, हाँ जी बिल्कुल 57 नंबर। और निम्नलिखित में से राजस्थान के किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में सर्वाधिक बार राष्ट्रपति शासन लगा? तो देखिए हमारे राजस्थान में अभी तक चार बार राष्ट्रपति शासन लगा है। कितनी बार? चार बार। पहली बार लगा था उन्नीस सौ सड़सठ में, और ये लगा था मोहनलाल सुखाड़िया के समय। किसके समय? मोहनलाल सुखाड़िया के समय। दूसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा उन्नीस सौ सतहत्तर में, और ये लगा हरदेव जोशी के समय। किसके में? हरदेव जोशी के समय। तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा 1980 में और ये लगा भैरव सिंह शेखावत के समय। कब लगा? भैरव सिंह शेखावत के समय। फिर लगा उन्नीस सौ बानवे में और ये भी किसके समय लगा? भैरव सिंह शेखावत के समय। यहां पर पूछा है कि आ, सर्वाधिक बार राष्ट्रपति शासन किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में लगा है, तो वो है आपके भैरव सिंह शेखावत, यानी विकल्प इसका एक क्या होगा? सही होगा। ये आपको ध्यान रखना है, क्या होगा? विकल्प इसका सही होगा। तो भैरव सिंह शेखावत के समय दो बार लगा था। कितनी बार? दो बार लगा था। एक बार तो लगा था आपके कब? तो एक बार लगा था आपके उन्नीस सौ बानवे से लेकर तिरानवे तक, लगभग ये कहते हैं कि ग्यारह महीने बीस दिन लगा था। और पहली पहली बार लगा था उन्नीस सौ अस्सी में, सोलह फरवरी उन्नीस सौ अस्सी से लेकर छह जून उन्नीस सौ अस्सी तक। तो सर्वाधिक बार पूछा है तो भैरव सिंह शेखावत आंसर आएगा। अगला प्रश्न है इसका साठ नंबर, साठ नंबर प्रश्न है और साठ नंबर प्रश्न के अंदर आपसे ये करंट का भी है और आपके कल्चर का भी है। और इसके अंदर पूछा कि हाल ही में नौ अप्रैल दो हज़ार बीस को राजस्थान के निम्नलिखित में से किस लोक संगीत कलाकार को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो यह किया गया है गाजी खान बरना। और गाजी खान बरना रहने वाले कहाँ के हैं? जैसलमेर के। कहाँ के? जैसलमेर के खड़ताल वादक है। क्या है? खड़ताल वादक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, मांगणियार कला से इनका संबंध है। तो ये होगा आपका साठ। फिर आइए आप छियासठ पर, छियासठ पर, और ये छियासठवां प्रश्न आपका पॉलिटी का है और इसके अंदर पूछा गया है कि राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा एक समिति की सिफारिश पर की जाती है, इसमें कौन शामिल नहीं है? तो देखिए राज्य मानवाधिकार की बात करें तो इसके अध्यक्ष की जो नियुक्ति राज्यपाल द्वारा एक चार सदस्यीय समिति के माध्यम से की जाती है। और इस चार सदस्यीय समिति की बात करें तो इसमें एक तो होता है मुख्यमंत्री, तो बात बिल्कुल सही है। एक होता है विधानसभा का अध्यक्ष, बात बिल्कुल सही है। एक होता है विधानसभा का विपक्ष का नेता, बात बिल्कुल सही है। और एक होता है आपका गृह मंत्री। कौन होता है? राज्य का गृह मंत्री होता है। तो इस प्रकार ये चार सदस्यीय समिति पूछी है। यहां पूछा है शामिल कौन नहीं है, तो शामिल नहीं होता आपका उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, ये शामिल नहीं होता। तो इसका सही विकल्प होगा आपका कौन सा? सी। कौन सा होगा? सी। बढ़िए प्रश्न संख्या सड़सठ, प्लान्ड इकोनॉमी की फॉर इंडिया पुस्तक किसने लिखी? तो ये लिखी थी एम विश्वेश्वरैया के द्वारा। किसके द्वारा? एम विश्वेश्वरैया के द्वारा ये लिखी गई है। तो इस प्रश्न का सही विकल्प होगा ए। अगला प्रश्न आपके सामने है प्रश्न संख्या सतहत्तर, प्रश्न संख्या 77 और प्रश्न संख्या 77 है कि के के बिड़ला फाउंडेशन के द्वारा 32वां बिहारी पुरस्कार डॉक्टर माधव हाड़ा को प्रदान किया गया, उनकी किस कृति के लिए दिया गया? तो वो कृति है उनकी पचरंगी चोला पहन सखीरी। क्या है? पचरंगी चोला पहन सखीरी, ये इसका सही आंसर होगा, यानी प्रश्न संख्या यानी 77 का विकल्प होगा ए। प्रश्न संख्या 78 और 78 ये हमारा करंट का भी है और पॉलिटी का भी है, बहुत ही शानदार प्रश्न है। और प्रश्न पूछा गया आपसे कि 6 अगस्त 2022 को जगदीप धनखड़ ने भारत के 14वें उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। बात बिल्कुल सही है। जगदीप धनखड़ राजस्थान का संबंध झुंझुनू जिले से है, बिल्कुल बात सही है। तथा राजस्थान से उपराष्ट्रपति बनने वाले दूसरे व्यक्ति है, बिल्कुल बात सही है। ये झुंझुनू के रहने वाले हैं और दूसरे इसलिए क्योंकि पहले जो उप पहले जो उपराष्ट्रपति रहे वो भैरव सिंह शेखावत रहे, तो दूसरे कौन से हैं? जगदीप धनखड़। तीसरा है यह लोकसभा सांसद और राजस्थान विधानसभा के सदस्य रहे। तो देखिए लोकसभा उन्नीस सौ नवासी से इक्यानवे तक झुंझुनू से लोकसभा के सांसद रहे हैं, उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर अट्ठानवे तक राजस्थान विधानसभा के सदस्य रहे हैं, तो बात बिल्कुल सही है। फिर है पश्चिम बंगाल के राज्यपाल रहे, तो ये भी बात बिल्कुल सही है कि पश्चिम बंगाल के भी क्या रहे हैं, राज्यपाल रहे हैं, ये बात सही है। फिर अगला है कि वर्तमान में संसद के दोनों ही सदनों में अध्यक्ष राजस्थान से है, बिल्कुल। अगर लोकसभा की बात करें तो लोकसभा में ओम बिरला कोटा से आते हैं, और अगर राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा से जगदीप धनखड़ कहां से आते हैं, झुंझुनू से, तो दोनों ही राजस्थान के हैं। तो प्रश्न आपका बिल्कुल सही होगा, यानी चारों विकल्प सही है, पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है और चौथा विकल्प भी सही है। तो इस प्रश्न का जो सही विकल्प होगा वो होगा आपका सी, 1 2 3 4। कौन सा? 1 2 3 4, ये आपको ध्यान रखना है। अगली है, अगला प्रश्न है आपका 82 नंबर, अगला है 82 नंबर, 82 नंबर और 82 नंबर है आपका कि अडानी हाइब्रिड एनर्जी की सहायक कंपनी ने किस स्थान पर भारत का पहला पवन सौर ऊर्जा हाइब्रिड पावर प्लांट स्थापित किया है? तो भैया ये किया है जैसलमेर में। कहां किया है? जैसलमेर में, ये आपको याद रखना है। अच्छा, अगला है 86 नंबर, अगला है 86 नंबर, 86 नंबर, अगला है 86 नंबर और 86 नंबर अगला प्रश्न है कि भोर कार्यक्रम जो पुलिस आयुक्त जयपुर के समन्वय से चलाया जा रहा है, इसका उद्देश्य क्या है? तो जो हमारे भिक्षावृत्ति में जो लिप्त लोग हैं उनको फिर से पुनर्वास करना, उनके लिए मकान बनाना, उनके लिए भोजन पानी की व्यवस्था करना, ये भोर कार्यक्रम चलाया जा रहा है और ये भिक्षुकों का पुनर्वास से संबंधित है। तो प्रश्न होगा इसका डी सही। अगला प्रश्न है भैया तिरानवे नंबर, तिरानवे नंबर अगला प्रश्न है और तिरानवे नंबर का प्रश्न है कि मनरेगा की तर्ज पर क्या है? मनरेगा की तर्ज पर राजस्थान राजस्थान के शहरी निकायों की सीमा में रहने वाले परिवारों को वित्तीय सहयोग के लिए कौन सी योजना चलाई जा रही है? तो मनरेगा के तौर पर चलाई जा रही है इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। 100 दिन का ये काम दिया जाएगा और ये योजना चलाई गई थी 9 सितंबर 2022 से। कब चलाई गई? 9 सितंबर 2022 से। तो इस प्रश्न का सही विकल्प होगा इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। अगला प्रश्न है भैया, अगला प्रश्न है आपका निन्यानवे नंबर का, निन्यानवे नंबर का प्रश्न है और निन्यानवे नंबर का ये प्रश्न है आपके कि वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र महा संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन है? तो वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के जो महासचिव है वो एंटोनियो गुटरेज है, ये आपको ध्यान रखना है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है। कहां पर? न्यूयॉर्क में। और 24 अक्टूबर 1945 में इसकी क्या हुई थी? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। इसमें एक सौ तिरानवे देश है। अंतिम जो देश था वो दक्षिणी सूडान है, वो एक सौ तिरानवेवां देश बना और वो बना 2011 में। तो सारी बात ध्यान रखनी है, 2017 में ये बने थे। तो ये आपके करंट और पॉलिटी से संबंधित प्रश्न हुए। अब आप आगे समझोगे ज्योग्राफी वाले प्रश्न, और राजेश सर आपके आगे हैं। आपकी पॉलिटी का टेन प्लस टू के जो मैंने आपको पढ़ाए हैं उससे एक प्रश्न को छोड़कर सारे प्रश्न आपके क्लास नोट से हैं, आप हूबहू उनको मिला सकते हैं, एक भी प्रश्न आपका बाहर नहीं है। तो आप सभी के लिए शुक्रिया, बधाई। अब राजेश सर आपको ज्योग्राफी के प्रश्न सॉल्व कराएंगे। लो सर।
अब यार इसमें तो क्वेश्चनों का ही पता नहीं चलेगा डायरेक्ट कौन से निकालो फिर शुरू से।
अब मुझे क्या पता
चलो यही निकालो एक क्वेश्चन, ये रहा, ये रहा।
अरे वो एक बार देख लेते हैं वो।
क्या
दूसरे सर भेज दो तब तक। आप इसमें वो पन्ने ले लो वहाँ से।
नहीं नहीं करो आप तो करो। हेलो दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है अपने इस चैनल पे। और पेपर आप लोगों का बहुत अच्छा हुआ होगा दोस्तों, बिल्कुल भी। तो पेपर की बात करें तो जो ज्योग्राफी में इंडियन वाला, राजस्थान वाले पार्ट की बात करें, अर्थव्यवस्था वाले पार्ट की बात करें दोस्तों, आपको क्लास में लिखवाए हैं हुए नोट्स आए हैं, क्वेश्चन ऐसे कैसे आपको लिखवाए हुए नोट्स में से क्वेश्चन बने हैं, बिल्कुल आपके पेपर राइट हुए होंगे दोस्तों सभी के। नमस्कार नमस्कार आप सभी का। हाँ जी चलो भी पाक स्ट्रेट देखो, पहला क्वेश्चन पाक स्ट्रेट है। ये पाक स्ट्रेट की बात आती है तो ये भारत और श्रीलंका के मध्य है दोस्तों। पाक स्ट्रेट, पाक जल डमरू और मनार की खाड़ी, और ये सब के सब भारत और किसके मध्य बताओ, श्रीलंका के मध्य स्थित है। चलो भाई आगे लिखो एक नंबर, चलो आगे चलो, आगे चलते रहो, आगे चलते रहो, हाँ जी चलते रहो, चलते रहो, है अपना नहीं है। और चलो हाँ जी भाई फटाफट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा पेपर आया दोस्तों, बहुत ही अच्छा पेपर आया। नमस्कार नमस्कार आप सभी का स्वागत है अभी। चलो और आगे अपना नहीं है, मैं नहीं बता दूंगा आपको फटाफट। और चलो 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 चलो, और चलिएगा। हाँ जी, देखो एक क्वेश्चन आया, हरित क्रांति का संबंध है। दोस्तों भी हरित क्रांति की यदि बात करते हैं तो ये उच्च उत्पादकता, दो गुणवत्ता युक्त उच्च उत्पादकता किस्म, उच्च किस्म के रूप में, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे आपका राइट आंसर जा रहा है उच्च उत्पादकता किस्मों के बीजों के लिए। अगला क्वेश्चन यही है। एक आया दोस्तों पठारों का, मैंने कहा था पठारों से क्वेश्चन पूछेगा। बोराट का पठार कुंभलगढ़ से गोगुंदा के बीच ही है। लसाड़ी का पठार राजसमंद में है, गलत है भी ध्यान दीजिएगा। लसाड़ी का पठार राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित है दोस्तों, तो आपका राइट आंसर होगा यहाँ लसाड़ी का पठार, बिल्कुल ये गलत है। चलिएगा आगे, अगला क्वेश्चन और चलो। 2011 के अनुसार राजस्थान में लिंगानुपात थे दोस्तों भी भारत के अकॉर्डिंग पूछा गया, भारत में 943 है और राजस्थान में कितना है अभी 928 है। अंतर कितना आ रहा है दोस्तों? अंतर आ रहा है यहाँ 15 का। बोलो भी राष्ट्रीय औसत से 15 बिंदु कम है राजस्थान का लिंगानुपात, तो आपका राइट आंसर जाएगा दोस्तों यहाँ पे 15 कम होगा। हाँ जी, भारत राजस्थान का पहला सीमेंट कारखाना दोस्तों कहां स्थापित किया गया था? लाखेरी बूंदी में SSC के नाम से स्थापित किया गया और क्लिक निक्सन कंपनी द्वारा ये स्थापित किया गया था। तो आपका राइट आंसर जाएगा यहाँ लाखेरी। आपने आंसर देख के आए लाखेरी बूंदी, तो आपका सही आंसर जाएगा। हाँ जी, चलो आगे और चलो और चलो और चलो और चलो और चलिए और चलिए और चलो। हाँ भाई, पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा आप लोगों का। हाँ जी, 2011 दोस्तों, 2011 की जनगणना अनुसार राजस्थान के किस जिले में न्यूनतम ग्रामीण लिंगानुपात था? 2011 की यदि बात करते हैं दोस्तों तो न्यूनतम लिंगानुपात यदि है तो वो राजस्थान के धौलपुर जिले में 841 दोस्तों, तो आपका राइट आंसर होगा धौलपुर। आप सभी ने धौलपुर करके आए होंगे, बिल्कुल आप सभी का राइट आंसर गया होगा धौलपुर। भारत को कृषि विभाग, जो भारत के कृषि जलवायु प्रदेश दोस्तों 15 है, वो किसके द्वारा विभक्त किए गए हैं? कृषि मंत्रालय द्वारा, मौसम विभाग द्वारा, जल संसाधन मंत्रालय द्वारा, योजना आयोग द्वारा। राइट आंसर जाएगा आपका योजना आयोग के द्वारा ये स्थापित, ये आपके विभाजित किए गए हैं दोस्तों। ईसरदा बांध, ईसरदा बांध बनास नदी पे बना है और इस बांध की जब बात आती है तो दोस्तों ये वैसे सवाई माधोपुर में, लेकिन दो जिलों की सीमा पे है, टोंक और सवाई माधोपुर है क्या ऑप्शन? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर होगा। यहाँ टोंक और सवाई माधोपुर में यह बांध है दोस्तों।
चलो आगे, ये नहीं, और चलो आगे, और चलो। हाँ जी, एक आया स्थानांतरित कृषि, आदिवासियों द्वारा अपने जीविकोपार्जन, अपने उदर की पूर्ति हेतु जो कृषि करते वनों को काटकर जलाकर, कुमारी मध्य प्रदेश, पोडो आंध्र प्रदेश, झूम असम पूर्वोत्तर में, पूनम केरल। दोस्तों यहाँ पे आपका यदि होगा तो वो होगा कुमारी मध्य प्रदेश में नहीं है, मध्य प्रदेश में तो वीवर है, वीवर दैया वीवर आएगा दोस्तों। तो ये केरल की है, ये जो कुमारी है वो केरला की है दोस्तों। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर एक नंबर होगा। बिल्कुल आपने मध्य प्रदेश वाला यदि क्वेश्चन करके आए हैं तो आपका सही आंसर जाएगा। एक आया खनिजों से संबंधित कौन सा सुमेलित नहीं है? रॉक फास्फेट झामर कोटड़ा, जिससे अठारह उन्नीस सौ निन्यानवे में सर्वश्रेष्ठ खदान पुरस्कार दिया गया। लोहा इश्क मोरिजा डाबला, डाबला झुंझुनू में है। मैग्नीज काला खुट्टा, तांबड़ा काला गुमान। दोस्तों काला गुमान से तो पहली बार पन्ना निकाला गया था उन्नीस सौ तैंतालीस में। और तांबड़ा राजमहल, जनकपुरा, कुशालपुरा, गांवरी, ये सरवाड़, खरखरी आदि स्थान जाते हैं। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे डी होगा, तांबड़ा असुमेलित है दोस्तों। हाँ जी, एक मिनट। भारत की पहली जैतून रिफाइनरी स्थापित की गई दोस्तों राजस्थान में, और यह लूणकरणसर, लूणकरणसर बीकानेर को राजस्थान का राजकोट भी कहते हैं मूंगफली उत्पादन के कारण। और एक क्वेश्चन आया कि मूंगफली में राजस्थान का कौन सा स्थान है, तो भी राज्य का दूसरा स्थान होगा दोस्तों मूंगफली उत्पादन में। चलो, राजस्थान राज्य पर्यावरण नीति किस वर्ष जारी की गई? दो हज़ार दस दोस्तों, दो हज़ार दस आपका राइट आंसर जाएगा यहाँ पे, दो हज़ार दस में पर्यावरण नीति जारी की गई है। चलो आगे, चलो और चलो और चलो। हाँ जी, सूखा संभाव्य कार्यक्रम की बात आती है दोस्तों पिचहत्तर पच्चीस से। ये सूखा संभाव्य कार्यक्रम पिचहत्तर और पच्चीस का है दोस्तों रेशियो, केंद्र का पिचहत्तर प्रतिशत, राज्य का पच्चीस प्रतिशत आएगा। चलो आगे,
एक क्वेश्चन कर दो ना, मेरे पास एक ही है, तेईस नंबर का।
अब यार पीछे दो मिनट रुक जाओ बस। चलो आगे, अपना नहीं है, आगे चलो। हाँ जी, भारत में शुष्क खेती, भारत में शुष्क खेती होती है दोस्तों कौन से वर्षा वाले स्थानों के मध्य? डेढ़ सौ, पैंतीस से पिचहत्तर, सौ सेमी, डेढ़ सौ सेमी, पिचहत्तर से एक सौ दस। दोस्तों जहां पचास से कम, पिचहत्तर सेमी से कम वर्षा होती है वहां वर्षा कौन सी आएगी बोलो? हमारे मरुस्थल की बात कीजिएगा, जहां पचास सेमी से कम वर्षा वहां शुष्क खेती होती है। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे जाएगा बी, बीस नंबर ऑप्शन यदि आप करके आए पैंतीस से पिचहत्तर तो आप सभी का राइट आंसर होगा दोस्तों।
भारत में सर्वाधिक रागी उत्पादक राज्य है। रागी की बात करें दोस्तों कर्नाटका, देश में सर्वाधिक रागी का उत्पादक राज्य कौन सा है? कर्नाटक राज्य आएगा दोस्तों यहाँ पे। चलो आगे, चलो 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 चलो।
क्या? सेकंड के ऊपर पेपर में कौन लाइक चलता है ना ऐसे।
राजस्थान में इंसेप्टिसॉल्स मृदा पाई जाती है दोस्तों। इंसेप्टिसॉल्स मैंने बताया भी होगा आपको कहां इंसेप्टिसॉल्स मृदा पाई जाती है, बोलो। पाली, भीलवाड़ा, सिरोही, कोटा, बूंदी, बारा, जयपुर, दौसा, अलवर, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर। बोलो आपका राइट आंसर जाएगा दोस्तों पाली, भीलवाड़ा, सिरोही। पाली, भीलवाड़ा, सिरोही जिले में आपकी इंसेप्टिसॉल्स मृदा पाई जाती है। चलो आगे। भारत के किस राज्य में क्षेत्रफल में वनों का प्रतिशत सर्वाधिक है? दोस्तों सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला राज्य मिजोरम होगा और सर्वाधिक वन क्षेत्रफल राज्य मध्य प्रदेश होगा। शिव समुद्रम, जिसे कावेरी जो नदी है दोस्तों वह शिव समुद्रम जलप्रपात बनाती है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जाएगा कावेरी नदी दोस्तों कर्नाटक में बनाती है। कौन सा सुमेलित नहीं है? एक सिंचाई परियोजना वाला पार्ट है। परवन लिफ्ट जयपुर, सोम कमला अंबा डूंगरपुर, सावन भादो कोटा, सोम कागदर उदयपुर। दोस्तों कौन सा सही नहीं है? यहां ध्यान दीजिएगा आपका राइट आंसर परवन। और दोस्तों आपको याद है तो मैंने ये बहुत इंपॉर्टेंट करवा के लिखवाया था कि सोम कमला अंबा आरएस के पेपर में भी दोस्तों दो पेपरों में आरएस में पूछ लिया, वीडियो में पूछ लिया गया था क्वेश्चन फर्स्ट ग्रेड में। मैंने कहा था सोम कमला अंबा सोम कागदर परियोजनाएं दोनों सोम नदी पे डूंगरपुर उदयपुर में चलाई जा रही है दोस्तों, अलग अलग जिलों में। चलो आगे, आगे चलो। चंद्रभागा पशु मेला, काली सिंध नदी की सहायक नदी चंद्रभागा पशु मेला कार्तिक अमावस्या को मेला लगता है दोस्तों। आपका राइट आंसर जाएगा यहाँ झाला, झालरा पाटन घंटियों का शहर कहते हैं जिसे। चलो आगे, चलो चलो आगे।
लगे हुए थोड़ी है, अलग अलग लगा लो।
2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति दोस्तों, अनुसूचित जनजाति 13.5 प्रतिशत। यहां आपका राइट आंसर होगा 13.5 प्रतिशत राइट आंसर जाएगा दोस्तों। यहाँ पे अपना राइट आंसर 13.5 प्रतिशत अनुसूचित जनजाति। अडानी हाइब्रिड एनर्जी की सहायता से देश का सबसे बड़ा यदि कोई हाइब्रिड पवन ऊर्जा बिजली घर स्थापित किया गया दोस्तों तो वो राजस्थान के जैसलमेर, जो मैंने मैराथन क्लास ली थी दोस्तों उसमें फर्स्ट क्वेश्चन आप देख लीजिएगा, यही है मैराथन का।
चलो आगे। राजस्थान के कौन से जिलों में सौ से तीन जिले हैं दोस्तों, सौ से कम? जैसलमेर, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर। बिल्कुल सी नंबर ऑप्शन, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर। दोस्तों आपका राइट आंसर जाएगा यहाँ जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर। चलो शेरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य जिसे सांपों की शरण स्थली के नाम से जाना जाता है, परवन नदी के किनारे, परवन नदी इसके मध्य से गुजरती है, बारह जिले में है दोस्तों, जहां पे शेरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य भी है। अभी फर्स्ट ग्रेड REET में आपके वनरक्षक में क्वेश्चन आया था कोषवर्धन दुर्ग शेरगढ़ दुर्ग वाला, अब पूछ लिया गया शेरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य वाला क्वेश्चन। मूंगफली उत्पादन में राजस्थान का स्थान है दूसरा, हमारे राजस्थान का यहाँ दूसरा स्थान होगा दोस्तों, तो आपका राइट आंसर जाएगा यहाँ पे। चलो आगे। बीथड़ी पवन ऊर्जा बिजली घर कहाँ है? जोधपुर फलौदी। जोधपुर फलौदी की बात करें दोस्तों, बीथड़ी है राज्य का बीथड़ी पवन ऊर्जा बिजली घर फलौदी में है। अगला है खस घास पाई जाती है दोस्तों भरतपुर, सवाई माधोपुर, टोंक। ऑप्शन है क्या यहाँ पे? भरतपुर और टोंक, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, भरतपुर और टोंक जिले आपका राइट आंसर होगा दोस्तों यहाँ पे। चलो चलो आगे आगे चलो आगे चलो आगे चलो, अभी और है क्वेश्चन, अभी और है। हम्म? और चलो, हाँ, मृदा पाई जाती है कच्छारी मिट्टी। दोस्तों कच्छारी मिट्टी की बात आती है तो ये बीकानेर, जैसलमेर, रेतीली, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, लाल लोमी, भरतपुर, धौलपुर, जलोढ़, कोटा बूंदी, काली। अरे बिल्कुल सीधा क्वेश्चन है ये तो, सीधा आसान क्वेश्चन है दोस्तों। हाँ जी, अगला क्वेश्चन नीचे, कौन सी श्रेणी, कौन सी पहाड़ी सतपुड़ा का भाग नहीं है? राजपीपला गुजरात में सतपुड़ा का पार्ट है। महादेव, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, मध्य प्रदेश में सतपुड़ा का पार्ट है। मेकाले छत्तीसगढ़ में सतपुड़ा का पार्ट है। जो भारनेर है दोस्तों, यह विंध्याचल का भाग है, विंध्याचल, कैमोर, भारनेर, यह हमारे विंध्याचल का पार्ट है दोस्तों। तो राइट आंसर जाएगा यहाँ पे डी नंबर ऑप्शन आपका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना का प्रस्तावित लाभार्थी जिला नहीं है। बोलो भाई पाली नहीं है दोस्तों, सीकर जिला होगा, प्रस्तावित है। जोधपुर नागौर है दोस्तों, तो यहाँ पे पाली नहीं होगा, नहीं पूछा है, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा बिल्कुल। चलो आगे, राज्य का सबसे बड़ा कृषि जलवायु प्रदेश कौन सा है? आंतरिक प्रवाह है दोस्तों, ये तो शेखावाटी गया। शुष्क पश्चिमी ये आपका बाड़मेर जोधपुर वाला पार्ट है। उपाद्र दक्षिणी मैदानी प्रदेश ये हम, हमारा जो दक्षिण वाला पार्ट है। अति शुष्क जिसे हम फर्स्ट सी के रूप में जानते हैं दोस्तों, जोध जैसलमेर, बीकानेर और चोरू ये आएंगे इसमें। सबसे बड़ा दोस्तों, बार बार कहता था सबसे बड़ा सबसे छोटा, आप याद कीजिएगा दोस्तों, सबसे बड़ा और लिखवाए आपको आई फर्स्ट सी सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड है। चलो आगे और होंगे ना,
कंप्यूटर करा दिया क्या गुरुजी ने? सबने करा दिया, बस लास्ट अब ये है क्या हो गए। एक एक क्वेश्चन रह गया, तेईस नंबर निकालो,
वही है क्या पूरा ये ये करवा दिया, ये करवा ही दिया
तेईस नंबर निकालो, तेईस नंबर
दोस्तों। ज्योग्राफी के जो क्वेश्चन थे वो करवा दिए गए हैं सभी, तो पेपर आपका बहुत अच्छा गया होगा।
भेज दो गुरु जी को,
हाँ जी
तेईस नंबर निकालो।
चलो एक क्वेश्चन बता रहे हैं सर, थोड़ा देखिए।
अरे गुरु जी को भेज दो ना। तेईस नंबर का क्वेश्चन है। हाँ भरतपुर, यही यही। देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन आपका रह गया। भरतपुर राज्य प्रजा संघ की स्थापना हुई थी, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1942। ये क्वेश्चन रह गया था, ठीक है। तो ये आपके पूरा पेपर सामने आ गया, बुला लो सर को।
और रीजनिंग वाले आप लोग आंसर टिक कर सकते हैं, रीजनिंग वाले आंसर आप टिक कर लो, बाकी आप लोग चेक कर लेंगे कि रीजनिंग में कैसे क्या है। आपको सब वही है जो पढ़ाया वही आया हुआ है। रीजनिंग निकालो सर, 117 से कितने सर? 117 से निकालो, आओ 117 से रीजनिंग के हैं, मैथ्स के आपके सॉल्व करवाई दिए, मैथ और रीजनिंग मिला के टोटल 15 आपके क्वेश्चन आए हैं। इसमें रीजनिंग में आप थोड़ा टिक कर लीजिएगा। यस 117, एक सौ, अच्छा राजेश जी कुछ बता रहे हैं सर? हाँ एक मिनट लो सर।
और करो ना थोड़ा नीचे कर लिया क्वेश्चन, अब इसमें यार क्वेश्चन तो चेंज।
कौन सा नंबर?
हाँ जी एक सेकंड और करो। देखो एक क्वेश्चन आया था आपका कि भारतीय मानक रेखा को यदि साढ़े बयासी जीरो प्रदान मान लिया जाए, मध्याह्न रेखा मान लिया जाए, तो फिर अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा कौन सी होगी? दोस्तों उसका जो आंसर है, देखो वो क्वेश्चन वैसे तो अपवादित क्वेश्चन है, फिर उसका आंसर होगा साढ़े सत्तानवे डिग्री पूर्वी देशांतर। हाँ जी, तो उस क्वेश्चन को ये रहा। देखो ये क्वेश्चन है कि यदि भारतीय मानक समय आईएसटी को निर्धारित करने वाली हमारे भारत की मानक कौन है? साढ़े बयासी है।
यदि इसको प्रधान मान लिया जाए, प्रधान कौन है? जीरो डिग्री देशांतर दुनिया की मानक आईएसटी जीएमटी बोलते हैं जिसको। यदि इसको जीएमटी मान लिया जाए तो फिर अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा कौन होगी? तो अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा यहाँ पे देखो, ये क्वेश्चन है तो अपवादित दोस्तों, फिर भी इसका क्वेश्चन हमने निकाला है, आंसर निकाला है, इसका साढ़े सत्तानवे डिग्री पूर्वी देशांतर आ रहा है। तो देख लीजिएगा क्वेश्चन, ये वैसे तो दोस्तों अपवाद है इस क्वेश्चन में, तो आंसर तो हमने बताया है, फिर बाकी निर्णय करती है अधीनस्थ बोर्ड क्या इसका आंसर वो करता है दोस्तों, या डिलीट भी कर सकता है इस क्वेश्चन को। हाँ जी, अभी सर आ रहे हैं, पेपर बहुत अच्छा है, लेवल भी अच्छा था दोस्तों। जिनको क्वेश्चन देखो जीके वाले पार्ट की तो बात यह है कि आपको यदि जीके में क्वेश्चन आ रहे हैं तो वो आपको आसान लगेंगे, यदि आपने क्वेश्चन आंसर ही नहीं देखा उनका तो वो टफ लगेंगे। बाकी लेवल अच्छा है जीके वाले पैटर्न का।
बाकी रीजनिंग वाले में आप आंसर में टिक लगा सकते हो, रीजनिंग वाले जो आपके हैं क्वेश्चन उनमें टिक लगा सकते हो। देखिए उसमें टिक लगा सकते हो आप रीजनिंग में।
अरे एक सौ चार वाला तो अपने रह गया दिखता है यार। करा दिया।
117 से।
ये ये कौन है?
यस सर।
नहीं
हाँ, 117 में ट्रायंगल है, ये आने चाहिए कितने सर?
देखिए एक सौ सत्रह में त्रिभुज नंबर की संख्या होगी एक सौ सोलह आ रहा है ना, सिक्सटीन, ऑप्शन बी सही है आपका।
हाँ 16 बी आपका सही है। आगे आगे बढ़ाइए।
एक सौ अठारह नंबर में दूरी के लिए था ना, दस मीटर दूरी होगी,
हाँ 118 में आपका आना चाहिए ए 10।
कितना दूरी चलेगा वो?
118 में आपका आना चाहिए। रीजनिंग के पेपर की की आप थोड़ा सा चेक कर लेंगे। हाँ इसमें जो आपको आना चाहिए ए 10। यस सर, आगे सर।
हाँ दस मीटर सही है इसका।
उसके लिए राम अवतार बेटा बता देंगे अभी शाम का पेपर और देखकर आप लोग कल के पेपर के बारे में आपको थोड़ा सा एक अच्छे से समझ में आ जाएगा किस प्रकार के पेपर आपका कल आने वाला है। 120 में आपका, हाँ इसमें आपका आंसर आना चाहिए सी पोत्री 120 में।
ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, हाँ बताया।
आगे निकालो सर। 121, 121 में आपका आंसर आना चाहिए 14, चौदहवीं, चौदहवीं जगह। 122 में आपका आंसर आना चाहिए। देखिए यहाँ पे ये जो एक सैलामेंडर जो लिखा हुआ है वो शायद कोई एक मछली वछली टाइप का कुछ होता है, इसमें आंसर आना चाहिए, थोड़ा सा विवादित है सी, और बाकी आप कंफर्म करेंगे। आगे देखिएगा। हाँ सर, 123 में
एक सौ तेईस में, हाँ सी आंसर सही है आपका। एक सौ तेईस डब्ल्यू यू एस क्यू ना,
डब्ल्यू एस क्यू आर, आगे निकालो सर, और आगे और आगे और 126 है कितना? हाँ
हाँ, 126 नंबर ये सीरीज का क्वेश्चन है आपका। ये देख ले आप लोग, यहाँ जो सीरीज चल रही है 14 लिखा गया है, चौदह उनतालीस चौरासी एक सौ पचपन। यहाँ आपको ये बताना गलत कौन सा था, तो यहाँ गलत होगा 260, 260 ऑप्शन बी आपका सही है, यहाँ गलत होगा ये।
और सीरीज वाला तो आप मैथ भी, मैथ भी, मैथ का सीरीज कोई दिक्कत
जो सीरीज चल रही है देखिए आप लोग, ये मैथ्स का ही सीरीज है। दो की पावर एक, दो की पावर दो और दो की पावर तीन लिखा गया है।
नहीं।
इसी तरह से आगे ये चल रहा है तीन की पावर एक, तीन की पावर दो और तीन की पावर तीन, यही सब सब पावर चल रही है।
फिर आगे चार की पावर,
चार की पावर एक, चार की पावर दो और चार की पावर तीन।
ये 260 गलत।
यहाँ चल रहा है पांच की पावर एक, पांच की पावर दो और पांच की पावर तीन।
यस,
यहाँ दो सौ साठ गलत है।
आगे सर 127 में आपका आना चाहिए शायद बी। हाँ सर, इसमें आकृति में आपका बी आना चाहिए। और आगे करिएगा 128 में आपका केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है, ए। आगे करिएगा 129 में आपका आना चाहिए शायद बी। हाँ सर चेक करिए, बी आएगा, B is the right answer. चलिए गाइज, और आप लोग चेक कर लीजिएगा, मेरे हिसाब से रीजनिंग में ये आपके जो आंसर्स हो ठीक है। अब इंग्लिश वाले सर आ रहे हैं जो आपको कुछ बताएंगे इंग्लिश में क्या क्या है। यस
एक सौ इकतालीस, वन फोर्टी वन, एक सौ इकतालीस है। ये तो पैसेजेज है, आगे बढ़ा दो थोड़ा। हाँ क्वेश्चन निकाल लो सीधे। हाँ हाँ सॉल्व करें। हेलो स्टूडेंट्स, ये जो क्वेश्चंस हैं ये टोटल पैसेज का क्वेश्चन है। इसको नीचे करो ना थोड़ा। नहीं नहीं पैसेज तो निकालो। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, इसमें चार क्वेश्चन है टोटल, और आप देख रहे होंगे कि 141 से लेकर 143 तक क्वेश्चंस हैं। आपने पढ़ा होगा, ये तो पैसेज के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस आपको जवाब देना है। अब हम लोग एक काम करेंगे, दो काम है इसमें। एक तो अगर आप चाहें तो एक पैसेज को मैं पढ़ के इसका डिटेल बता दूं, या फिर अगर आपने पढ़ा होगा तो सीधे हम लोग पैसेज के आंसर्स को देखते हैं कि इसका आंसर क्या है और किस तरीके से है। थोड़ा सा एक बार क्वेश्चंस निकालो, मैं बात कर लेता हूँ। देखिए पहला क्वेश्चन है, some games prepare for children for. कुछ गेम जो है वो बच्चों के लिए क्यों तैयार किया जाता है या बच्चों क्यों तैयार करते हैं। तो पैसेज को जब आप पढ़ेंगे तो लाइन टू लाइन क्लियर लिखा हुआ है इसमें कि एडोलेसेंस एंड एडल्टहुड। तो आपका जो क्वेश्चन नंबर 41 है इसका आंसर सेकेंड हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the antonyms of the word curiosity, ये जो क्यूरियोसिटी है इसका जो एंटोनिम्स होगा बेटा वो होगा एपैथी। ये क्यूरियोसिटी का मतलब होता है जिज्ञासा, और आपने इसका डी आंसर किया होगा। और नेक्स्ट जो वर्ड है synonyms of the word stifled, ये जो स्टिफल्ड है बेटा इसका मतलब होता है, इनका मतलब होता है दबाना के सेंस में, सप्रेस्ड करने के सेंस में, तो आपका ए पार्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा। एंड ये आपका फॉर्मेट राइटिंग लेटर है जिन पर एक ही डेट लिखने का तरीका होता है, जो इस तरीके से अपन लिखते हैं, तो इसका ए पार्ट जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 145 है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पूछ रहा है कि ये जो वर्ड है इसका वन वर्ड में बताओ। स्टेटमेंट है large number of fish swimming together, मतलब बहुत सारी मछलियां जब एक साथ साथ तैरती रहती है तो उनको क्या बोलते हैं, तो उनको सॉल बोलते हैं बेटा, सॉल। नेक्स्ट है correct the, choose the correct option. अब देखो कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, दे मेड मी लाफ, ये एक्टिव का स्टेटमेंट है और आपको पैसिव बनाना है। आपने देख ही लिया होगा कि जब भी आप एक्टिव से पैसिव में कन्वर्ट करते हैं तो आप ऑब्जेक्ट को क्या करते हैं, सब्जेक्ट करते हैं। जैसे आप ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट करेंगे तो ऑब्जेक्ट आपके पास मी है, तो मी का मतलब क्या हुआ, आई हो जाएगा। तो आई वाले आपके पास ऑप्शन है, और आई वाला जो ऑप्शन है एक तो बी में है और एक सी में है। और आप जानते हैं कि आई के साथ वर का यूज कभी नहीं होता, आई के साथ हम लोग वाज करते हैं, और आई के साथ वर तब करेंगे जब स्टेटमेंट हमारा क्या होगा, ऑप्टेटिव सेंटेंस होता है तब करते हैं। तो इसका मतलब I was made to laugh, second part is your correct answer. Answer second कैसे हुआ आपके समझ में आया कि नहीं आया, एक बार फिर से सुन लीजिए। ऑब्जेक्ट को आप सब्जेक्ट करेंगे तो ऑब्जेक्ट आपके पास मी है तो आई हो जाएगा, और इसके बाद आपने इनको कन्वर्ट किया होगा और आई के साथ वाज और वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो बिल्कुल राइट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो I am going to stay at home because I am feeling under the weather. बेटा ये जो अंडर द वेदर है ना, ये आपका जो आंसर्स है ये फ्रेज है, इडियम एंड फ्रेज है, और आपसे कह रहे हैं कि इसका बताओ कि इनका आंसर कौन सा होगा। तो अंडर द वेदर का मतलब होता है बीमार होना, कमजोर होने के सेंस में। वो क्लियर कह रहा है कि I am going to stay home, मैं घर आराम करने जा रहा हूँ। क्यों आराम करने जा रहा हूँ कि I am feeling under the weather today, मतलब मैं कमजोर फील कर रहा हूँ, इस वजह से जो है आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। तो कमजोर फील कर रहा है, इसका मतलब ये जो वर्ड है सिक, इनका ये हो जाएगा बेटा सिक, जिनको आप इलनेस वगैरह भी बोलते हैं। इनमें से जो भी करेक्ट आंसर आएगा आप आराम से क्या करेंगे, लिख देंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है mom could you put my books inside the bag. बच्चा कह रहा है कि माँ क्या आपने मेरी किताब जो है वो बैग में रखा है। बेटा ये कुड है, आप ध्यान रखना ये कैन का पास्ट फॉर्म है कुड, और जब पास्ट फॉर्म है इसका मतलब ये परफेक्शन को शो कर रहा है, और परफेक्शन को शो करने के लिए आपको पहले काम एक्टिविटी हो जाता है। ये सकती हो के सेंस में नहीं होगा, ये तो तब होता जब स्टेटमेंट में कैन वगैरह होता। तो इसका आंसर सी पार्ट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखना 49 में, the teacher said to the students take back your books. इनको क्या करना है, इनडायरेक्ट बनाना है। देखो कितना सिंपल है, एकदम इजी है, आप आराम से क्या करेंगे बना लेंगे। देखो अब टेक है तो टेक वर्ब की कौन सी फॉर्म है बेटा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जब भी आपने डायरेक्ट से इनडायरेक्ट पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में हम लोग इन्वर्टेड कॉमा की जगह क्या करते हैं, टू का यूज करते हैं। तो इन्वर्टेड कॉमा में अब देखो सारे ऑप्शन में टू टू लगा हुआ है, फिर आप क्या करेंगे, फिर ये जो योर है, ये योर कौन सा पर्सन है, सेकेंड पर्सन। और आपने पढ़ा होगा कि सेकेंड पर्सन को हम लोग किसके अकॉर्डिंग चेंज करते हैं, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। और ऑब्जेक्ट आपके पास स्टूडेंट्स है, स्टूडेंट्स का मतलब क्या हुआ, दे, और दे का मतलब देयर हुआ। तो आपने देयर वाले ऑप्शन इसमें देखो कि कौन से में देयर है, तो आप अगर गौर से देख रहे होंगे तो एक ही पार्ट आपका आंसर है देयर में, वो ए पार्ट है। लेकिन यहाँ जो आस्क्ड है ये बेटा इंटेरोगेटिव स्टेटमेंट में होता है, बट इंटेरोगेटिव नहीं है तो पर्सन आपको चेंज करना है, तो ए पार्ट आपका जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसका तो आपको पता ही है कि the tiger is a fierce wild animal, D part is your answer. All the best, मन से पढ़िए, कोई दिक्कत है तो पूछते रहिए।
क्या करूं, बंद कर दूं क्या? हैं? कर दूं?